आज के इस परिचर्चा में आप सभी का हार्दे कभी नंदन और स्वागत है लेकिन ये जिस तरह का विशय है इसमें इस तरह के शब्दों को प्रियोग करने में मुझे बहुत संकोच अनुभव हो रहा है इसमें स्वागत और अभिलंदन इस तरह के इडिशय को लेकर के हम कैसे कर सकते हैं और क्या इसमें ऐसा विशय है जिसके लिए हम ये कहें कि आज की तरचा में हमें बहुत उत्सुकता होनी चाहिए लेकिन फिर भी इस तरह के विशयों से हम बच नहीं सकते इनको हमें देखना भी है समझना भी है और इसके बारे में एक पश्टता हमें अपेक्षित है ताकि हम अपने भविशय को अपने फ्यूचर कोर्स ओफ एक्शन को हम डिसाइड कर सकें कि क्योंकि आने वाले समय में जो डेमोग्राफिक चिंजे जा रही हैं और जो परिवर्तनाने जा रहे हैं उन सब के बीच में अगर हम अपने इतिहास को अपनी घटना क्रम को भूल जाएंगे तो मुझे लगता है कि हम ना तो अपने साथ नयाय करेंगे ना अपनी परमपरा के साथ ना उसकी रक्षा अभी नहीं कर पाई तो आगे की चर्चा सीधे विशे की और आने से पूरू मैं एक दो बातें आपसे सांजा करना चाहता हूं मैं धन्यवाद सबसे पहले करना चाहता हूं डॉक्टर सुभाज चादू जी का जिनकी वज़ा से आज श्री शुशील पंडी जी हमारे साथ जुड़े हैं उनके माध्यम से उनसे संपर्क हुआ है और उनका हम लोग जितना अभार व्यक्त करें मुझे लगता वो कम है और आज की यह चर्चा जो है इंटर डिसिप्लिनरी सेंटर फॉर स्वामी विवेकानन स्टड़ी पंजाव और साथ में जुड़े हुए अन्य सभी संस्थानों की ओर से यह आयोजित की जा रही है और इस सेंटर की जो प्रोफेसर और डारेक्टर हैं डॉक्टर शिवानी शिर्मा वो धन्यवाद ग्यापन सबसे अंत्में करेंगी और आज की चर्चा को हम आर्म करते हैं सीधा है कि और लूँगा ताकि हमें यह पता हो कि हम हमारी जानकारी कितनी है और कितनी रेलेवेंट है कितनी यथार्थ है या कितनी आयथार्थ है ताकि उसके आधार पर हमें सुशील जी से हमें मार्ट निर्दिशन प्राप्त होगा वस्त होता है जब मैं कश्मीर और संस्क्रि शब्द को देखने की कोशिश की कि भी उसका हिंदी अनुबाद क्या करूं कैसे करूं तो मेरे सामने एक बड़ी भारी समस्या यह आ गए कि उस तरह का वर्णन एक्ट्रॉसिटी शब्द के पीछे जो सोशो कल्चरल मीनिंग है वो मुझे कहीं पर भी अपने संस्कृत साहित में देखने को नहीं मिला इसलिए यह एक बड़ी भारी कठिनाई थी कि किस तरह से इस शब्द का अनुबाद करें तो बहुत समीब जो इसका अनुबाद धूंडा वो अत्याचार लेकिन वो अत्याचार शब्द भी परियाप्त नहीं है क्योंकि इस तरह के अत्याचार ए अत्याचारों के राक्षसों के द्वारा और लोगों के द्वारा लेकिन इस तरह का जो वर्णन है जिसकी मैं अभी आप लोगों के साथ चर्चा करूंगा जिस वस्तुता अट्रॉसिटीज करते हैं वैसा मुझे कोई शब्द नहीं मिला उससे आगे भी मैंने शब्द की कोशिश की जिसे आप कह सकते हैं क्रूर करम या पैशाचिक क्रित्य ये भी शब्द जो है मुझे परियाप्त नहीं मिले कि मैं ये कह सकूं कि अट्रॉसिटीज का ये परियावाची या उसके अर्थ को सपष्ट कर सकता है क्योंकि जब आप ऐसे अत्याचार करते हैं जह किसी की आँक निकाल दें किसframe आंग तोड दें किसी को दिवार में चनवा दें किसी के शरीर का मास नोच लैं जीवित व्यक्ति का तो इस तरह का तो मेरी परंपरा में कम से कम और संस्कृती में इस तरह का कोई न क्रिक्ति देखने को मिला ना मुझे कोई इस तरह का संदर्ब ढूंडने पे मिला अब इस संदर्ब में हमें ये देखना होगा कि हम कैसे और कैसे इस सारे विशे को देखें समझें और हम कैसे इस सारे विशे को रिस्पॉंड करें अब इस सारे विशे को इस बात पे भी मैं आपके साथ सांचा करना चाहता हूँ कि इस सारे विशे को मैंने लिया क्यों क्योंकि यह controversial कुछ विशे हो सकता है और कैईों को थोड़ा सा कष्ट प्रद हो सकता है कि काश्मीर में हिंदों पर इसलामी अत्याचार और मानवता के खिलाफ अपराधों के घटना बृत्त का संस्कृत शास्त्र हैं तो जैसे ही संस्कृत शास्त्र मैं खोलता हूँ तो मेरे सामने जो पहली पैराग्राफ सामने आता है वो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं मैं उस पैराग्राफ को संस्कृत में नहीं पढ़ने जा रहा है लेकिन एक अनुमान देने के लिए उसकी हिंदी आपके साथ सांजा करता हूँ और ये जो है संस्कृत का प्रतम उपन्याज जैसे शिवराज विजय कहते हैं पंडे तंबिक्का दत्वियास त्वारा 1848 के बाद लिखा गया और उसमें वो वर्णन कर रहे हैं कि क्या उन मिलेच्चों के राज्य में किस तरह की स्थिती है हिंदूओं की आप केवल देखिए उसका वर्णन देख लीजे और आपको बड़ा स्पष्ट होगा कि बिल्कुल नितांत वही कि सारी घटना क्रम आपको कश्मीर और कई जगा अन्य आपको देखने को मिलेगा हलांकि वो संस्कित का उपन्यास है क्वा दुना मंदरे मंदरे जयजय ध्वनी तो मैं हिंदी आपके साथ सांजी कर रहा हूं संग्षेप में कि अब मंदिरों में जैजय कार कहां, तीर्थों में गंटा निनाद कहां, मठों में वेद धोनी कहां अब तो वेद की पुस्थकें पाड़ कर सड़कों पर बिखेरी जाती हैं, धर्म शास्त्रों के गरंथ अस्त व्यस्त कर आग में जोंके जाते हैं पुरान की पुस्तकें पीस कर पानी में फैंकी जाती है भाश्य गरंथ तोड मुरोड कर भाड में जोंके जाते हैं कहीं मंदिर तोड़े जाते हैं कहीं तुलसी बन काटे जाते हैं कहीं स्त्रियों का अपहरण किया जाता है और कहीं धनसमबत्ती लूटी जाती है कहीं करुण करंदन है तो कहीं रुधिर धारा कहीं अगनी कांड है तो कहीं ग्रेध ध्वंस यही चारों और सुनाई देता है और यही दिखाई देता है 1848 में एक पंडित वो बैठा हुआ लिख रहा है और यह वर्णन आज की कश्मीर की स्थिति के उपर कम से कम 1990 से पहले की स्थिति पर तो बिल्कुल यह थार्थ घटित होता है तो यह एक थार्थ जिसकी वज़ाए से इस टॉपिक को मैंने चुना और उसके बीच में संस्थित शास्त्रिय अध्यन शब्द को मैंने रखा यह सारी चीजें आप जानते हैं मुझे इसके विशे में नहीं जानता लेकिन जो लोग कश्मीर से सीधे नहीं है जिनका सीधा संपर्क नहीं रहा है और जिन्होंने इस सारी स्थिति को भोगा नहीं है इस पीड़ा से नहीं निकले हैं उनके लिए कि यह स्थिती वहां की रही है, अब तो हालात कुछ सुधरे हुए हैं, लेकिन फिर भी सतही तोर पे वो सुधरे हुए हालात हमें लगते हैं, लेकिन भीतर क्या कुछ है, उसकी चर्चा भी हम करेंगे, तो जहां पर घरों को कैसे लूटा गया, लोगों को उजाडा गया, रेप, बर्टर्स, कश्मीरी के लिए थे, हर कश्मीरी पंडित के लिए थे, और खमाल की बात है, कोई बुद्धी जीवी, कोई इंटेलेक्ट्वल, कोई इनके उपर प्रतिक्रिया देने के लिए कोई उस वक्त उपस्तित नहीं था, और ये मैंने कुछ नीचे स्लोगन्स और जो डेली की वह हाँ, हेड्लाइन्स समाचार पत्रों की हैं, उनको आप देख सकते हैं, तो आप अनुमान कर लीचे कि ये सारी स्थिति कैसी रही होगी, वस्तु स्थिति कैसी रही होगी, मैं सब कुछ पढ़के नहीं सुना रहा, आपके एवल स्क्रीन के उपर देखिए और मेरी बात सु करना चाहता हूं, और उसके बाद मैं आपका परिचे आज के मुख्यवक्ता से कराऊंगा, लीखे जब संस्क्रित क्योंकि मेरा विश्य संस्क्रित है, और मैं संस्क्रित की आधार भूमी पर खड़ा होके ही इन सब विश्यों को देखने कि हमेशा प्रयास करता हूं, और बाक्यों से भी आगरे करता हूं, कि संस्क्रित आपकी आधार भूमी है, उसके उपर खड़े होकर कि जब तक आप नहीं देखेंगे, तो हम कहीं न कहीं बहुत कुछ खो भी देंगे और हम मार भी खाएंगे, जब मैं इस विश्य के बारे में सोच रहा था, पढ़ रहा थ तो मेरे सामने कश्मीरी हिंदू नेतरित्व का प्रशना आया, कि उस वक्त नेतरित्व का मतलब यह नहीं है, कि वहां का कोई लीडर होगा, लेकिन जन्हें हम एल्डर्स कहते हैं, कमुनिटी एल्डर्स कहते हैं, समझदार लोग कहते हैं, क्या उन लोगों ने इन सब मैं आपके सुविदा के लिए कह रहा हूं, कि कोई घटना आजाए, कोई मुश्किल आजाए, उसमें जो उसी वक्त तुरंत गुद्धी होती है, उसको प्रत्योत पनमती कहते हैं, यह उसमें कहानिया हैं, पंचतंतर की लेकिन बड़ी प्रैक्टिकल कहानिया हैं, तो क्या उसक्षमीरी हिंदू नित्रित्व जो रहा होगा, जो एल्डर्स रहे होंगे, उन्होंने इस थिती का क्या रिस्पांस सोचा होगा, कैसे रियक्ट करने के बारे में विचार किया होगा, तुरंत, दूसरे वो होते हैं, जो community elders जिने हम कहते हैं नित्रित्व, वो अनागत व इसरा होता है यद भविश्य, ये सबसे निम्नकोटी का नेत्रित्व होता है, कि भाई जो होगा देखा जाएगा, तो ये तीन तरह की बाते हैं, तीन पक्ष हैं, जरूर इस हिंदू नेत्रित्व के, जो हमारे अग्रच रहे होंगे, उनका क्या रिस्पांस रहा होगा, त कि आप कश्मीर की जो परंपरा रही है, वैतिक और शैव की रही है, जिसमें संस्कृती, परंपरा और इतिहास आपको बहुत विस्तार पूर्वक आप सभी जानते हैं, मुझे उस पर टिपड़ी नहीं करनी, दूसरा पक्षी है, जो आप ट्रेंगल का नीचे की और देख क्या रहा है कश्मीरी पंडितों के सामोहिक हत्याइन निर्वासन बलातकार धन्समपत्य की लूट के बारे में, तीसरा जो इसका पक्ष रहा है, जो कि इसलाम, जो कश्मीर का इस वक्त यथार्थ है, लगवगदेर्मी चौद्वी शिताब्दी के आनवर्ड्स, वो यथा और प्रभावी होते चले गए, ये भी हमें थोड़ा सा जानना और समझना होगा, जब हम भविश्य के बारे में चर्चा करें, और इन सब के बीच में छोस्थिती को और अधिक कॉंप्लिकेटिड कॉंप्लेक्स बनाने वाले राजनितिक आतंकवादी अधिकारी वर्ग सम आने मुसलिम, जिसे हम कहते हैं कि नी, नी, they are very good people, बुद्धी जीवी, UNO आधी-आधी, इन सब का रोल क्या रहा है, इन सब बातों को समझने के लिए, आज हमारे साथ जो मुख्य बक्ता के रूप में उपस्थित हैं, श्री सुशील पंडिजी, जो कि नैशनल और इंटर द्रिष्टी है, जिसका मैं बहुत उनका कायल हूँ, और निश्चित रूप से उन से आज परिचित होकर कि मैं अपने कुछ सम्मानी तरभाव करता हूँ, और साथ ही साथ वो को फाउंडर है, Roots in Kashmir संस्था के, और इसके साथ वो पब्लिशर है, प्रासनेंत, बाइलिंग करना चाहता हूँ, जिससे आप समझ सकते हैं कि उनकी आँखों में जो पीड़ा घनी भूत होकर के जलकती है, और उसको जो प्रसुत करने के लिए जिस तरह की संयमित भाशा से वो प्रभावित करते हैं, वो निश्चित रूप से बहुत साथ उबात के पात रहें, तो इस slide के साथ जहां पर वो अपने एक टिपनी कर रहे हैं, placating jihad and humoring them with generous concession to win their hearts and minds does not work. It has never worked, nowhere in the world, never in the human history. Instead, it is like making an investment in your own destruction. Yet we don't learn, leaders are obsessed. सद, आपके इस तकलीव को, इस कष्ट को, इस गयरे अनुभव, जो सारी community के भीतर हमेशा के लिए रह गए हैं, उनको हम सांजा करना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, उसके प्रतिय अपना विनम्र भाव प्रकट करना चाहते हैं, इसलिए हमने आज आज आपको सादर आमंत प्रित यहां किया है, कि आप इस सारे विशय वस्तू के अंतरधाराओं से, इसके स्ट्रक्चर से, इसके प्रति जो अलग-लग तरह के responses रहे हैं, जिसको आपने देखा, समझा है, और उससे संघर्ष किया है, उस सारे के विशय में आप हमें आज अवगत कराएं, और आपक को हम लेंगे, तो लगभग आगे 40-45 मिनिट के लिए आप इस चर्चा के लिए साधर आमंतरित हैं, कि इस सारे विशय को हमारे लिए आप प्रस्थूत करें, तो मैं साधर आमंतरित कर रहा हूं, श्रीज, सुशील, पंडेची को, कि वो इस विशय पे अपनी बात रखें, नमस्ते माशारदे काश्मीर पुरवासिनी वामहं प्रार्थये नित्यम विद्यादानं चते हिमा, हर्योग, सभी सम्मानित शूतागान, मैं अभारी हूं, आपके सम्मुह का इस आमंतरन के लिए, इस अवसर के लिए और अनुग्रहित, अनुभव कर रहा हूं, इस विशय पर आपने अपने बहुमुल्य समय में से मुझे कुछ भाग दिया, मैं अपने कुछ दथ्य, अनुभव, और इस विशय से संबंदित कुछ आकलन आपके सामने प्रस्थित कर सकों, यह विशय अब लगभग दोढ़ाई दश्कों से, मेरी कौतोहल का, मेरी जिग्यासा का विशय रहा है, इस पर सामगरी सहज उपलब्द नहीं होती है, लेकिन जो कुछ भी उपलब्द रही और मेरी सिमित बुद्धी ने, इस में से जो कुछ च्छाना वो आपके सामने प्रस्थित है, कहीं कोई तुटी दुश्टता रह गई हो, तो मैं आपसे अगरिम शमाय आचना करता हूँ, और इस पर आगे चर्चा की गुन्जाइश है, कश्मीर मेरे पूर्वजों की भूमी है, जन्म भूमी है, और जो हमारी उरहत मात्र भूमी है भारत, उसके सुदूर उत्तर का एक शेत्र है, और इसे हम आज अपने एक भूगोल का भाग मान कर, लगभग वहीं तक सीमित रख कर, उसके विशय में विचार विमर्ष करते हैं, करते आए हैं और ऐसा मेरा आकलन रहा है, कश्मीर जब भी चर्चा में आया है, तो भारत के सुदूर उत्तर का एक प्रांत, के जो विवाद, भूमी का विवाद, सीमा का विवाद, तस यहां तक कश्मीर हमारी चेपना में सीमित कर दिया गया है, हाँ उससे पहले कुछ इस विशय में, जरी किसी को कोई काव्य, कोई उद्धरा देना होता था, तो अमीर खुसरो का जो एक शेर है, और फिर्दोस बर गुएन जमी अस्त, हमी अस्त, हमी अस्त, हमी अस्त, कि धूमी पर यदी कहीं स्वर्ग है तो यहीं है यहीं है यहीं है इस उद्धरां के साथ कश्मीर के प्राकर्तिक सौंदर उसकी नैसर्गिक छटा तक उसको सीमित कर दिया गया मुझे भी इसका भान नहीं था कि कश्मीर को ले करके भारत में इससे अधिक समझ होने की आवश्यक्ता है एक अनायास आकस्मिक अनुभव ने मुझे इसकी ओर थोड़ा अग्रिसर किया जब मेरे कॉलेज के संस्कृत के प्राध्यापक मुझे एक बार अपने घर ले गए पिता से मिलाने और उनके पिता उन दुरों अभ्य वर्ष की आयू से उपर के थे उन्होंने कहा कि पिता जी ये सुशील है ये कश्मीर से हैं तो उन वृद्ध आँखों में भी जो चमक आई नवसे अभी भूल नहीं सकता उनने कहा कि आओ बैठो क्या तुम जानते हो कि तुम्हारा पांचांग विश्व का सबसे प्राचींतम पांचांग है डॉक्टर सुरेकान बाली ने मुझे बताया कि उनके पिता चंडरकान बाली पांचांग के विशेश अग्य थे शायद लिविंग अथोरेटी अंग्रेजी में कहते हैं दुनिया में काल गणना को लेकर के उनका जो अध्यन था उनकी जो शोद था रुचि थी वह अनन्य थी मैंने कौतवल को पूछा अच्छा कैसे कितना मैंने कहा कि आपका समुदाई जिस पांचांग का पालन करता है उसको कहते हैं सब्तरिशी समवत यह प्राजीनतम प्रचलित पांचांग है जो चंड्र उनकी है चंड्र को केंद्र में रखकर जो गरह गती गणना यह सब की जाती है अध्यन किया जाता है चंड्रमान पांचांग है 5,000 भर्ष पुराना मैं घर आया मैंने कुए हमारे अब पतिवर्ष नहीं पति आती है तो तब आज वो पांच हजार एकवा वर्ष चल रहा है उसका, उस पांचान का, तो आज से सोचिए, लगवग 20 वर्ष पहले, मैं तो देखकर चकित रह गया, और मुझे में एक ये गलानी भाव भी जागा कि मुझे ही नहीं पता, मैंने कभी पांचान उलट-पलट के देखा नहीं था धर में, क्योंकि ये काम माता-पिता का रहता था, कब मूर्थ है, कब अमावस्या है, कब पूर्ण माशी है, कब कौन सा उत्सव है, कब कौन सी अनुष्ठान की आवर्शक्ता है, पुजा करनी है, पहली बार मैंने उसको ठीक से उलट-पलट के देखा, तो मुझे लगा कि यदि मेरे पूर्वज इतना समय पहले से पांचान करते आ रहे हैं, तो केवल पांचान गी नहीं किया होगा न, कुछ और भी किया होगा। तो इस कौतुहलवर्श मैंने पूछना शुरू किया, आसपास, और एक बहुत बड़ा अपराद भाव था, कि जो परंपरा इतनी पुरानी कश्मीर की मिट्टी में रची बसी थी, आज वो कश्मीर से लुप्त हो गई है, और ये मेरी पीड़ी का दुर्भाग्य है, कि हम उसे अक्षण नहीं रख पाए। वो साइकणों, पीड़ियां उसे चलाती आई, एक दूसरे को हस्तांतरित करती आई, लेकिन हमारी पीड़ी में आकर के ये क्या दुर्दैड है कि इतनी पुरानी परंपरा, इतनी भगमूल्य परंपरा का कश्मीर से लोग हो गया, अब वो पांचाम जम्मू में बैठके लिखा जाता है, इस गुमी पर कश्मीर में नहीं है, और क्या-क्या लुक्त हो गया, और क्या-क्या छिन गया, क्या-क्या हमसे छूट गया, इसको जानने के लिए मैंने कुछ अपने समधाय के जो समझदार बुर्द्ध थे, इसे पूछना शूरू किया, तो पता चला कि इतिहासकारों का आज के ललित अधनिक इतिहासकारों का मानना है कि विश्यों में अगर कहीं वर्तमान मानकों के अनुसार इतिहास लिखा गया पहली बार, तो वो कश्मीर में कलहन ने राजतरंगिनी के रूप में लिखा, लगभग नौसो वर्ष पहले, धूंड कर उसकी पती मंगाई, पढ़ी, पता चला के और भी राजतरंगिनिया हैं, जो एक रिले की तरह कलहन ने छोड़ी, तो जोन राज ने वहां से उठाया, जोन राज लिख चुके, तो श्रीवर ने जोन राज ने जहां छोड़ा, वहां से उठाया, फिर प्राग्यभट ने लिखी, उसके बाद शुक ने लिखी, तो एक शुक ने लिखी, तो एक राजतरंगिनी नहीं, तो इतिहास लेखन की एक परंपरा कश्मी में रही, कलहन इसलाम के आने से पूरू के इतिहास कारते हैं, वो श्प्रारंब करते हैं, अपने इतिहास लेखन में उनका संधर्ब आता है, नीलमत पुरान से, मैंने पूछा, नीलमत पुरान तो पता चला कि ये कश्मीर का स्थल पुरान है, वो कश्मीर की उत्पति से, उसकी अंदर जो कथा है, कैसे कश्मीर, कश्मीर होने से पहले सती सर था, एक बड़ा विशाल सरोवर था, जो माता सती का ही, एक क्रीडा स्थल था, क्रीडा स्थ और जलोद्भव उसमें एक देट जल से उत्पन हुआ और जल में ही उसको सरवाधिक शक्ति प्रदान दे उसने जो आतंक मचाया तो स्वयम रिशी कश्यप को आना पड़ा और वहाँ उस जल का निकास किया गया और जलोद्भव के पास जब जल का आश्रे नहीं रहा तो उसका वद हुआ शुष्क भूमी आई और रिशी कश्यप ने वहाँ एक बहु आयामी समाज की समुदाय की स्थापना की जिसमें गल्धर्व भी थे, नाग भी थे, किन्नर भी थे, विशाच भी थे, ब्रामण भी थे इसे हम आज एक प्लूरलिस्टिक सुसाइटी कहते हैं सामन जिस्था के साथ वहाँ रही प्रफम राजा नील था जिसके नाम पर नील मत पुराद पढ़ा पता चला कि इसको शारदा देश भी कहते हैं जिस श्लोक से मैंने अपना वक्तवे को आरंब किया ये मा शारदा का ग्रहक शेक्र था इसलिए इसे शारदा प्रदेश कहा जाता था और क्यों? क्योंके भारतिय संस्कृति में ज्आन परंपराओं पहुद्गम यहाँ से ही ऐसा माना जाता है कि ये थे संस्कृत का अधिकांश साहित्यय मैं पचास प्रटिशत से अधिक साहित्यय है तो कश्मीर में लिखा गया या कश्मीरियों ने लिखा और यदि उसे निकाल दिया जाए संस्क्रिक वांगमा यसे तो क्या बचेगा इसकी कल्पना भी बहुत पीड़ा दाए बहुत अधुद उच्च कोटी के कवी हुए कश्मीर में दिलहन हुए क्शेमेंद्र हुए दर्शन शास्त्री हुए वयाकरन हुए रुयक, कयत, मम्मत, अभिनवगुप्त हुए आचार्य अभिनवगुप्त पाद इन सब के शुरोमनी कहे जा सकने वाले आनन्द वर्धन को भन्या लोक लिखने वाले, कावे प्रकाश लिखने वाले, मम्मत उनका मैं नाम ले चुका हुए शेमराज हुए सबसे अग्रुनी शिश्यों में से आचार्य अभिनवगुप्त के ऐसे मनीशियों की भूमी रही जिन्होंने विभिन्न ज्यान की विश्यों पर शास्त्र लिखे जो आज भी प्रासंगिक हैं, आज भी उस विशय के अध्यन के आधारभूत ग्रंद हैं ऐसी भूमी जिसकी ओर काशी से सनातक उत्तर हुआ छात्र तीन ओर पगधरता है सांकेतिक रूप में ये कहने के लिए कि अब मैं अध्यन के लिए काशी से निकला हुआ सनातक कश्मीर जाओं इसलिए उसे शार्दा पुदेश का है और केवल जिसे हम सनातन संस्कृति, वैदिक संस्कृति, आगमिक संस्कृति कहते हैं वही नहीं, वहाँ बउध के महायान जो परंपरा है, उसका प्रादुर भाव हुआ कनिश्क ने चौथी अंतरराश्ट्री ये बउध समागम वहाँ आयुजित किया और पद्मसंभव कश्मीर से गए, तिबबत और तिबबत से चीन और चीन से कोरिया, कोरिया से जापान जो महायान बउध संप्रदाय का विस्तार हुआ, उसके बीज पद्मसंभव को दूसरा बुद्ध कहा जाता है कुमार जीव, ये दोनों कश्मीरी थे, नागार जुन, ये कश्मीर आये और यहां उन्होंने अध्यन तप किया, मन्चिंतन मनन किया और इस मत को परिश्कृत किया, इसका और अनुसर्णान किया अश्वघोष, ये सब कश्मीरी थे, आज से 2000 वर्षों से भी अधिक पहले बुद्ध के साड़े 300-400 वर्ष बाद तो कश्मीर विभिन विधाओं में, विभिन परमपराओं में, विभिन विश्यों में अध्यन अध्यापन का केंड़ रहा, दूर सुदूर क्षेत्रों से विद्वान महां आते रहे और उसकी इस परमपरा को सम्रुद्ध करते रहे, और केवल पतंजली के योग सूत्र वहां लिखे रहे पणिनी की अश्टा ध्याई वहीं हुई, यासक अचारे वहां हुई, मैं किस-किस के नाम लूँ और किसे भूलू किसे छोड़ू ऐसी भूमी पर विद्या का एक केंद्र शारदा पीठ था, जो आकर्षित करता था विद्वानों को सभी दिशाणों से और केवल दर्शन, व्याक्तरण, गनेत, साहित्य, काव्य, योग, निमांसा, आगम, तंत्र, केवल यही नहीं, यह योद्धाओं की भी भूमी रही हुए। अनन्य वीर, राजा और सामराज्य यहीं से, कारकोटा वंश के ललिता दित्य को पश्चमी देशों के इतिहासकार अलेक्जान्डर अव दे इस्ट कहते हैं। उसका सामराज्य आठ्वी सताग्दी में, दक्षन में कावेरी तक छूता था, पूर्व में प्राग जोतिश्पुर ब्रह्मपुत्र को छूता था, और उत्तर पश्चम में कैस्पियन सागर तक जाता था। महाराष्ट्र में उन दिनों राष्ट्र कूट थे और वे उसका, उसकी सारुभामित्ता स्विकार करते थे, खन्नौज का राज्यानी, उसका आदिपत्त्य स्विकार करता था, और उसकी राजधानी कश्मी थे। और यह सामराज्य तब स्थापित हुआ जब इसलाम आंधी की तरह चारों दिशाओं में फैल रहा था। इरान जीता जा चुका था। आप सोचिए, 711 इस्वी में महम्मद बिन कासिम सिंध पर आक्रमन करके पहला इसलामी शासक बनता है। और 719 इस्वी में ललता दित्ते का राज्य विशेख होता है। अगर 711 इस्वी में महम्मद बिन कासिम भारत भूमी पर आधम का था। सिंध में तो दिल्ली तक इसलाम को आते आते 1192 इस्वी का समय लगा। लगभक 500 वर्ष। लेकिन इस कालखंड को हमारा इतिहास हमें पढ़ाता नहीं है। हमारे इतिहास में ललिता दित्ते कहीं नहीं है, कारकोटा वंच कहीं नहीं है। मेवाड के बप्पा रावल नहीं है। और पूरा सिसोधिया वंच महारान प्रताप तक उसकी कोई गाथा नहीं है। मैं जानकर आश्चर हुआ है, आज जो पाकिस्तान में रावल पिंडी है, वो बप्पा रावल के नाम पर बसाई गई, उसी के द्वारा बसाया गया। कारकोटा वंच के बाद उत्पल वंच आया, उसके बाद लुहार वंच आया। कश्मीर में अन्तिम हिंदू राजा लुहार वंच के थे। लुहार वंच का ही पहला समराट जो ग्यारवी शताबदी में जिसने कश्मीर से शासन शुरू किया, संगराम राज, उसने दो बार महमूद घजनवी को हराया, दो बार कश्मी पर आकम हुआ महमूद गजनवी का उस महमूद गजनवी का जिसके बारे में हमें ये पढ़ाया जाता है कि वो जैसे सर्दियों की छुटियां बिताने भारत आता था जिस दिशा में चला जाता था लूट पाट करता हुआ रौनता हुआ मारता हुआ पिटता हुआ लूटता हुआ फिर लौटता था हजारों हाथियों पर वो लूट का सामान लेकर और दसियों हजारों को दास बना कर घसीटता हुआ मारी माताओं बहनों को मंडियों में बेचने के लिए ले जाता हुआ ये नहीं बताया जाता कि कश्मीर पर उसने जब दो बार आक्रमन किया उसको जान बचा कर भागना मुश्किल हो गया और जिस राजा ने ये संभव किया उसका नाम संग्राम राज किसी ने सुना नहीं है उसके वंश का नाम किसी ने सुना नहीं है तो ये तरह से दी रही तो कोई बड़ी बात नहीं है कि हम आज अपने संस्कृती के विद्ध्वन्स के कारण बीज, कारक इन से परिचित नहीं है अगर ग्यारा सो बानवे में दिल्ली का अंतिम हिंदु राजा प्रत्फिरा चोहान पराजित होता है महम्मद गौरी से तो कश्मीर में अभी भी हिंदु शासन था वहाँ इसलाम के प्रचारफों का आगमन चौधमी शताब्दी के प्रारंभ में शर्नार्थियों के रूप में बता है इसलाम कश्मीर में घोड़े पर चड़कर तलवार भांजता नहीं आया युद्ध जीत कर नहीं आया शर्नार्थी बनकर आया सबसे पहले शर्नार्थियों में एक नाम है बुलबुल शाह ये उईगुर मुसल्मान जिनके बारे में हम आज सुनते हैं चीन बहुत बिटाई कर रहा हैं कि ये वो थे जो पहले बगदाद जाते हैं और बगदाद जाकर एक सूफी सिलसिला है सोहरा वर्दी हमको सूफीों के बारे में भी बड़ी गलत फहिमी है उस सिलसिले से रच बसकर फिर ये ढूनता हुआ भारत आता है और कश्मीर में उन दिनों राजा थे सहदेव उनसे शरन पाता है कश्मीर में ज्यान की और सौहाद की परंपरा थी इन्हें एक सहज स्विकार कर लिया जाता है लेकिन कश्मीर अपनी संस्कृती में टिका हुआ है फिर एक और नौजवान आता है स्वात वैली जो घर था पानिनी का जहां अश्टा ध्याई लिखी गई जो कश्मीर से as the crow flies अंग्रेजी में सीधी अगर लकीर खीचें तो सौ किलो मेटर दूर भी नहीं थी स्वात खाटी कश्मीर खाटी से वही एक शेत्र था कश्मीर गांधार महा जनपत कहते हैं इसे वहाँ पर इस्लाम शासन आ चुका था तो वह तख्ता पलट करने के प्रयास में सफल होकर जान बचाकर कश्मीर में शरण लेता है सहदे उसे भी शरण लेता है एक और शरणार्थी आता है लद्दाक से वो भी एक रेनेगेड बुद्धिस्ट है नोबल फैमिली से रिंचिन उसका नाम है इनमें अनुग्रह का भाव कृतग्यता का भाव नहीं है कश्मीर में शरण पाई है कश्मीर पर एक बड़ा आक्रमन होता है तातार एक कबीले से दुल्चू नाम का एक शासत बहुत बरबर शासत आक्रमन करता है और कश्मीर को तहस नहस करता है कुछ छे-ाठ महीने रहकर उसके पेड़, उसकी फसलें, उसकी तालाब सब नश्ट करता है और जब भुखमरी की हालत हो जाती है तो हजारों बंदियों को लेकर कूच करता है और एक पहाड़ी दर्रे पर अवलाउन शेक बर्फ के तूफान में दब कर मर जाता है इस अफरा तफरी में सहदेव के स्थान पर उसका सेना पती बागडोर संभालता है जिसका नाम है रामचंद्र रिंचिन को लगा कि ये एक अवसर है उथल पथल का और वह रामचंद्र से परिचित है बीमार होने का बहाना करता है रामचंद्र से आग्रे करता है कि वो उससे मिलने देखने आए और उसे घात लगा कर मार देता है घात लगा कर मारने के बाद स्वहिम को राजा घुशित करता है कुछ कुलीनों में वो उसने पहले साठ घाट कर रखी थी और फिर यही बुलबुल शा जो पहले से वहाँ है वो इसको इसलाम में दिख्षित कर देता है तो ये सद्रुदीन हो जाता है, रिंचिन शाह हो जाता है ये रामचंद्र की बेटी कोटा से जबरन विवाह करता है लेकिन दो-तीन साल में मर जाने के बार सहदेव का भाई उद्यन देव पुनह राजा बनता है तो टेक्निकली कहा जाए तो पहला इसलामी सुल्तान कश्मीर में 1319 में आया और 1322 तक निपट गया और उसके बाद कोटा रानी ने शासन संभाला उद्यन देव के साथ उसका विवाह हुआ और 1349 तक कोटा रानी का शासन है लेकिन ये एक उथल पुथल का दौर है ये अस्थिर्ता का दौर है उद्यन देव बहुत सक्षम राजा नहीं थे भाई थे सहदेव के अंग्रेजी में निंकम कूप कहते हैं ऐसा कोई बेखती था और इधर इस उथल पुथल में अवसर तलाशने वाले लोग बहुत थे जिनमें शाहमीर जुस्वात से भाग कर आया था तकता पलट की कोशिश में असफल रहने के बाद वो छल से पैलस इंट्रीग से राजा बन जाता है कोटा रानी से भी बहुत से गलतियां होती हैं जो सक्षम लोग थे वो एक एक करके मारे जाते हैं भट भीशन जिनमें एक बहुत बड़ा सेना पती था उसका वद होता है लेकिन क्योंकि यह हिंदू बहुल ही नहीं लगभग पूरा राज्य पूरी संस्कृती हिंदू वैदिक संस्कृती थी तो ये शामीर भी चालाकी से राज तिलक और मंत्रोचार के साथ, पूरी परंपरा के साथ, पूरे विधी विधान के साथ, अपना राज्जा भी ये कराता है और सब को ये आश्वस्त करता है कि यत्हावत सब कुछ वैसे ही चलेगा लेकिन यहाँ से एक शमसुद्दीन डाइनेस्टी, इसका नाम शाहमीर का जो कोरोनेशन के बाद नाम है वो शमसुद्दीन, शमस कहते हैं तलवार को, फार्सी में, और वो दीन की तलवार है, वो इसलाम की तलवार है तो आप समझिए कि वो उसका उदेश क्या है, उसकी मानसिक्ता क्या है तो यह शमसुद्दीन डाइनेस्टी, दो सो बाईस साल चलती है, इसमें पच्चिस सुल्तान आते हैं, एक के बाद एक स्वाइम तो यह तीन वर्ष तक शासन करता है, उसके बाद इसके उत्रादिकारी हैं लेकिन जैसे ही खबर फैलती है कि कश्मीर में शासक इसलामी है, तो आसपास के क्शेत्रों से इसलाम को बढ़ाने वाले, फैलाने वाले, जितने भी मिशनरी इस थे, उनका आना शुरू हो जाता है जिन में सबसे प्रमुख है, जो कश्मीर में आता है, 1372 में उसका नाम है सयद मीर अली हमदानी उस समय तैमूर लंका शासन था, इरान के पूर्व में, यह अपने आपको सयद कहने वाले मुहम्मद के वंशज, उसको टोकते, टाकते रहते हैं, उसको बोलते थे, इस हिसाब से चलो, उस हिसाब से चलो, और हमारी बात मानो क्यूंकि हम सयद हैं, जब उसने परिशान होकर के, एक दिन, जैसे काठी के गोड़े होते हैं, छोटे, जिन पर बच्चे खिरते हैं, उसने एक लोहे का गोड़ा बनवाया, उसको आग में तप आकर लाल कर दिया, और कहा, जो जो अपने आपको सयद मानता है, आकर के इस पर बैठे, और अगर वो नहीं जुलसेगा, तो मैं उसको सयद मान लूँगा, उसके हिसाब से चलूँगा, ऐसी तजवीज सुनकर, ये बहुत से सयद भाग खड़े हुए, उन में से ये भी एक सयद मीर अली हमदानी अपने साथ सो चेलों चपाटों को ले करके वो कश्मीर आदम कर, और यहां आकर के वही सुल्तान को ऐसे होना चाहिए, वैसे होना चाहिए, इसलाम, शरिया, कुरान, इस सब का हवाला दे कर, के उसने एक डिक्टाट, पच्चीस शर्तों की एक सूची उसने लागू की, जिसको आप आज भी देख सकते हैं, जखीरातल मुल्क उसका एक दस्तावेज है, तो ततकालीन सुल्तान, जिसने उसको तब, रिसीव किया, यह भी अपने आपको सूफी कहता था, बुल-बुल-शाह की तरह, बुल-बुल-शाह अगर सोहरावर्दी सिलसिले का था, तो यह सूफी जो सैयन मीव अली हमदानी था, यह कुबरवी सिलसिले का सूफी था, और इस सिलसिले के जो लोग रहे, वो आज भी कश्मीर में हैं, सुल्तान शिहाबुत दीन उस समय, सुल्तान था कश्मीर में, उसने रिसीव किया, तब यह जखीरात-ुल-मुल्क इन्होंने साथ उनको पढ़ाया, इन पच्चीस शर्तों में बहुत सी हुमिलियेटिंग शर्ते थी, एक शर्त जो ज़्यादा हुमिलियेटिंग नहीं थी, अब मैं आपको एक उधारन के तौर लोग बताऊ, कि हिंदू अपनी अंगूठी में नग नहीं लगा पाएगा, वो नग लगी अंगूठी नहीं बहन सकता, हिंदू घोडे पर, जीन लगे घोडे पर चढ़कर नहीं आ सकता, हिंदू अपने साथ शस्त्र लेकर नहीं चल सकता, यानि तब मेरे पूरवज शस्त्र लेकर चलने को स्वतंत्र थे, नहीं चल सकता, हिंदू अपने तूटे हुए मंदिर की मरमत नहीं कर सकता नया मंदिर नहीं बना सकता हिंदू अपने देवी देवताओं का सार्वजनिक प्रदर्शन नहीं कर सकता ने की चित्रुन की मूर्टिया कि आपने त्योहार सार्वजनिक रूप से नहीं मना सकता यदि कोई मुस्लिम परियटक या प्रवासी बहां आता है कश्मीर तो उसे तीन दिन तक उसे अपने घर में रखकर खिला पिला कर उसकी देखभाल, उसकी महमान नवाजी करनी होगी, ये अनिवार है, कम से कम तीन दिन बिना पैसे लिए, बिना कुछ अपेक्षा रखे हैं जहां दो-तीन मुसलमान खड़े होकर कोई चर्चा कर रहे हैं हों तो वहां हिंदू का रहना अवांचनी है, स्वैम वहां से चला जाए, ऐसी ऐसी शर्त ने थी, यदि हाँ एक शर्त, यदि उसका कोई अपना संबंधी भी, आत्मिय भी, यानि बेटा, बाब, मा, भाई, बह हैं, इसलाम स्विकार करने की का मन बना रहा हो, अभी सोची रहा हो, उसे इस विशह से दूर नहीं ले जा सकता, इस परसुएड नहीं कर सकता, जगन्य अपराद मना जाए, ऐसी पच्चीस शक्तें थी, और कहा कि जब मैं लोटूं तो इनका पालन होता दिखे मुझे, वो तीन दफिक कश्मीर आया, फिर उन्यासी में आया दोबारा, तो उस समय सुल्तान कुतुबुद्दीन था, उसका बहुत स्वागत हुआ, यह वही हमदानी है, जिसने कश्मीर में काली का मंदिर तोड़ और उसकी जगा खानकाय मौला बनाया, वो काली का मंदिर मुझे अपने ननिहाल से दिखता था, जेलम के तट पर बना वह खानकाय मौला, आज हम काली की पूजा उसकी चार दिवारी पर बाहर से सिंदूर लगा कर तट पर खड़े हुए बिना च्छत के, बिना किसी विग रहके करते हैं, आज भी, अब तो खेर वहां नहीं बचे, जिन दिनों में छोटा था, वहां देखता था, उसके वहल एक सिंदूर पुती दिवार है, उसके सामने कुछ फूल रखे हैं, और वहां से निकलते, आते जाते, सर पर रुमाल रखकर, सर ढखकर, आँख बंद कर के खड़े होकर, मानो काली से क्षमा याचना कर रहे हों, कि इस दुरदशा में हम आपका कुछ भी नहीं कर पाते हैं, वो है खानकाय मौला, आली कदल और जैना कदल के पीच में, श्री नगर के बीच में पीच में, जब वो तीसरी दफ़े आया, तो उसका बेटा साथ आय था सयद मीर महमद हमदानी, और उसने कश्मीर में तब एक नया सुल्तान आया, सिकंदर बुद्शुकन, ये चौथा सुल्तान था, पहले सुल्तान की बार, बुद्शुकन, शिकन, फार्सी में मूर्ति भंजक का अनुवाद है, उसने इतने मंदिर और इतनी मूर्तियां तोड़ी, कि उसका नाम बुद्शुकन पढ़ गया, वो सुल्तान सिकंदर था, और उसके काल में पहला कश्मीर से निशकासन हिंदूों का हुआ, पलायन हुआ, बहुत ही आकरामक, हिंसक सुल्तान था, जोनराज लिखते हैं, जिन्होंने दूसरी राजतरंग नी लिखी, कि मानो लहलहाती धान की फसल पर टिडड़ी दल आ गया हुआ, कश्मीर में हिंदूों का ये हाल, और ये निशकासन 1385 से आप कह सकते हैं, शुरू होकर 1415 तक चला, ये पहला निशकासन था, मैंने साथ ऐसे निशकासन देखे हैं, मतलब देखे हैं कि बात कह रहा हूँ, चुने हैं इतिहास में, यू तो कश्मीर से कट-कट कर घट-घट कर हिंदू निशकासित होते रहे, निरंतर होते रहे इसलामी शासन में, लेकिन कुछ ऐसे कालखंड आए जिसमें इनको तीवरता मिली, स्टिस्टिस्टिकली कहते हैं कि वो जो ट्रिजेक्ट्री में स्पाइक आता है ग्राफ में, वो हुआ कुछ एक सुल्तानों के शासन में, समय समय पर, लेकिन वहां से निकलना, वहां से पलायन करना, वहां से निकाला जाना, यह एक निरंतर प्रक्रिया रही पिछले छे सुसाल, इसी सिकंदर बुद्शिकन ने समराट ललिता दित्यदारा निर्मित मार्तंड के सूर्य मंदिर को भी ध्वस्त करने का प्रयास किया, स्वभागे से उसके पास बारूद नहीं था, और यह बड़ी-बड़ी विशाल शिलाओं का बना हुआ मंदिर था, एक के उपरे कैसे रखी गई होंगी, वो कैसा शिल्ट था, वो कैसा भवन निर्मान शैली थी, अदभुत, यह कुछ नहीं कर पाया, तो हताश होकर इसने उस मंदिर के चारों तरफ गहरी खाईयां खो दी, आस पास के जंगलों को काटा, उनकी लपड़ी को सुखा कर, उसमें खाईयों में पाट कर आग लगा दी, वो शिलाएं गर्मी से चटक गई लेकिन गिरी नहीं, आज भी खड़ी हैं वो दीवारें, वो स्तंब, छटें डह गई हैं, आप उसकी भवेता का अनुमान उसको देख कर लगा सकते हैं, तो समय के लिए आँख बंद करके कल्पना करें कि यह कैसा रहा होगा, इसको गांधार शैली का वास्तशिल्प कहते हैं, इसके बड़े-बड़े स्तंब और उन पर उकेरा हुआ आकरतियां, इसमें मा गंगा की आकरती है, मा यमुना की आकरती है, उसमें गणेश हैं, उसमें शिव हैं, और यह सूर्य का मंदिर है, अनंतनाक से ज़्यादा दूर नहीं है, उसी जिले में है, मटन एक अपभरंश शब्द है, मारतंड का, उससे मुश्किल से छे किलो मीटर दूर है, आप जाएं देखें, कि सात्वी शताब्दी में, आठ्वी शताब्दी में, कश्मीर में, इस शैली का बहुण निर्माद, ऐसा अदभुद, शिल्प, आज भी अपने भगना विशेशों में भी इतना प्रभावित करता है, उसको, मैं कई बार सोचता हूँ, कि जब भी आप राजा हो जाते हैं, आपके पास कोई अच्छी सुन्दर चीज़ है, अच्छी निर्मित चीज़ है, इस पर आपको गर्भ होना चाहिए, अब ये आपकी है, आप इसको मस्ज़िद बना दीजिए चलिए, जैसे इस्तंबूल की हागिया सोफिया मॉस्क को, गिर्जे को, केथिड्रिल को, इस अर्दोवान ने फिर से एक मस्ज़िद में बदल दिया है, वहाँ जो जीजिस की चित्र हैं, स्टेंड ग्लास पर उसकी आकरतिया हैं, उन पर परदा टांग दिया है, जो क्रॉस है, उसको ढख दिया है, वो मंदिर, अब वो मस्ज़िद हो गई है, गिर्जे से, वो बहुत सुन्दर भवन है, इसको दुनिया बड़ से लोग देखने आते हैं, यह कैसी मान सिकता है, कि एक सुन्दर अच्छी अदभुत वस्तु को आप नश्ट करने पर तुल जाएंगे, अब यह आपके राज्य की है, आपकी है, तो यह वही मान सिकता है, जिसने हमपी को जीतने के बाद तोडने पर, उसको नश्ट करने पर तुला दिया था, बह्मनी सुल्टानों को, एक नफरत, एक घ्रणा, एक हिंसक प्रतिक्रिया, उस संस्कृति के प्रति, उसके कीर्टिमानों के प्रति, जिन्हें आप चाह कर भी अपना नहीं कर सकते हैं, अपना नहीं बता सकते हैं, मानों आपकी दरंदगी का, आपकी पाश्विक्ता का, आपके पिछड़े पन का, वो मूँ चिडाती हैं, तो आप उन्हें देखना भी सहन नहीं करते हैं, क्योंकि आपके बस्की कभी नहीं रही ऐसा बनाना, ऐसा सोच पाना, बनाना वुदूर है। यह कश्मीर में चीला, चौद्वी शताप्ती में, पंद्रवी शताप्ती के शुरुआत में, पहला निश्कासन कश्मीर से दुआ। दूसरा कश्मीर से निश्कासन का दौर मैं मानता हूं पंद्रह सो छे से पंद्रह सो पिक्चासी के बीच में। उस समय धलान पर था यह सुल्तानों का काल शमसुदीन डाइनस्टी जो शामीर ने शुरू की 1349 में, फतेशा एक राजा था, सुल्तान था वहाँ का, मैं आपको बताओं, 1450 तक संस्क्रित राजभाशा थी, 1349 में सुल्तान आये, सब कामकाज, सरकारी कामकाज संस्क्रित में होता था, तो आप सुचिए के लगभग सवासो साल तक, ये सुल्तान संस्क्रित के बिना काम नहीं चला पाते थे, और जिसे हम अकबर सरीखा सुल्तान कहते हैं, जैनुलाबदीन बढशा जो बहुत ही माना जाता है, खुले दिल का था, सहिश्णु था, उस व्यक्ती ने फार्सी आरोपित की कश्मीर पर शारदा और संस्क्रित को विदा कर दी, तो हम कैसे सूफियों पर रीजे जाते हैं, और कैसे लोगों को सहिश्णु और उदारवादी गोशित कर देते हैं, इतिहास पढ़े बिना, उस समय के तत्थियों को जाने बिना, और फिर विलाप करते हैं कि हमारा क्या हो रहा है, हमारा क्या होगा, बड़ी विचत्रबाद है, तो पंद्रा सो छे तक आते आते सुल्तान फताशा और उनका जो सुल्तानी सिल्सिला था, वो थोड़ा धीला पढ़ रहा था, स्वयम सहदेव ने दर्द जो एक रीजन है, दार्दिक रीजन, दार्दिक भाशा, इस कर्दू के आसपास, लड़ाख के क्षित्र से एक जाती थी, चक्र जाती, उचे हटे कटे, लंबे चोड़े लोग होते थे, वो कबीला था, वो कश्मीर में, कश्मीर की सेना में आते थे, और इस काल में, पंदरा सो चे किसमें, एक और सूफी आता है, ये शिया सूफी सिलसले का, नूर्बक्षिया सिलसले का सूफी है, इसका नाम है, शमसुद्दीन अराकी, अराक एक ख्षेतर है इरान का, वहां से आता है, तो इसे अराकी कहा गया, ये शिया था, इसने वहां जाकर इस जाती को, शिया इसलाम ने, घर्मांतरिद किया, और इधर सुल्तान अपने लोगों पर भरोसा ना करके, इन चक पर, शिया पर, खुद सुननी थे, तो इन्हें शिया सैनिक, शिया सेना पती, ज्यादा रास आते थे, क्योंकि आपस में जो सुन्यों में, ख्लेश था, और स्पर्धा थी, उससे बचने के लिए इनको लगा कि शिया विश्वास पात्र होंगे, और जब इन शिया चक, चक्र से चक हो गए, चकों को लगा कि सुल्तान कमजोर हो गए हैं, तो इन्हों ने सोल्वी शताबदी के मध्य में स्वयम शासन संभाद लिया, तो सुल्तानों को विदा किया, लेकिन इनका शासन लगवग 20 वर शी रहा, और इसी समय शमसुद्दीन अराकी ये जो शिया थे, सूफी, ये आ गए, अब इन्होंने बड़े पैमाने पर सुनियों को भी और बचे हुए हिंदूों को भी मुसल्मान करना शुरू किया, इनके समय का, इस काल का, एक फार्सी में दस्तावेज है, जिसे इतिहास भी उपलब्ध है, श्रीवर की राजतरंगिनी में, जो जोनराज के बाद आए, उनके शिश्य थे, भीशन काल था, आतंक का काल था, संत्रास का काल था, अत्याचारों की सुंखला थी, और इसे आज के कश्मीर के मुसल्मान इतिहासकार और भारत के वामपन थी, युदारवादी इतिहासकार कहते हैं, कि ये हिंदूों के सत्ता जाने के बाद का विलाप है, ऐसा कहके उसको खारिज करते हैं, उसको नकारते हैं, तो अभी हाल ही में, कुछ 15-20 साल पहले, डॉक्टर काशिनात पंडिता जो तेहरान उनिवरसिटी गए पढ़ने और फिर इतिहासकारों का ब्योरा है कि कश्मीर में उन्होंने क्या किया, तौफद अलहबाब, इस नूर बक्षी इस सिलसले के सूफी, शमसुदीन अराकी के कारणामे है, आप उसे पढ़ लेंगे, खून खो लेंगा, वो कहता है कि हम लशकर लेकर एक गाहों से दूसरे गाहों ज के घरों मंदिरों में घुषते हैं, उनकी पोथियां जलाते हैं, उनकी मूर्टियां तोड़ते हैं, सारे उनके आस्था के जितने भी वस्तुएं हैं, उनको पद्दलित करते हैं, नश्ट करने के बाद इनको कलमा पढ़ाते हैं, इनको नमाज सिखाते हैं, और फिर आगे बढ़ जाते हैं ऐसे ये नूर भेला रहे थे कश्मीर में जो आज लोग कहते हैं न कि इसलाम का नूर मिला तो हम हमारे पूरवज इसलाम को लेकर के इतने चमतकृत थे कि मानो हम अंधेरे में जी रहे थे ये नूर आया इसलाम का तो हम सब इसलाम में चले गए फार्सी प्यासकार बताते हैं कि इनकी आखों में नूर कैसे हो लेला था फिर जब लौट के आता है कुछ महीनों बाद घूंगता हुआ ये अराकी देखने के मेरे नए-नए बनाए मुसल्मान कैसे कर रहा है सिर पीट लेता है कि ये लोग क्या कर रहे हैं तो फिर वापिस मूर्ति पूजा कर रहे हैं तो फिर वापिस अपने वेद पढ़ रहे हैं तरपन कर रहे हैं, शाद कर रहे हैं प्रार्ठना कर रहे हैं अर्ग दे रहे हैं सूर्य को जनेयू पहने तिलक तो यह पूछता है कुछ आजपास के उन लोगों से जिन्होंने लालच में भय में वो सब नहीं छोड़ा था कि यह क्या हो रहा है थी कैसे मूर्प लोग हो तो देखिए यहां परंपरा है कि आप प्राश्चित कर सकते हैं आप वासाधी करके कुछ कर्मकांड करके उन दोशों का निवारन करके पुनह अपनी आस्था में जा सकते हैं तो फिर इसने पता लगाया वही है ऐसा कौन सा काम है जिसको करने के बाद आप पुनह अपनी आस्थ सब्सक्राइब आप नहीं है साथ जन प्रकाप प्र वापिस करसी के शम्सुदीन अराकी गाउं गाउं जाते हैं पुरुशों को कहते हैं अपनी गाए लाइये उन के हाथों से गववें कटवाते हैं पृर्माण को कहते हैं कि अब इसे पकाईए और पिर सामोहिय भोज मे सब वो गवमास खिला करके कहते हैं कि अब आप पर्मानेंट मुस्लिम हो गए इस तरह कश्मीर में इस नूर बक्षिया सूफी सिलसले ने इसलाम का नूर पहलाया वो लिखता है कि मंदिर का पुजारी शिखर पर चड़ गया वहाँ पर अपने साथ कुछ पत्थर वत्थर ले गया लाठिया ले गया कुछ लोगों को साथ ले गया तीरों से भालों से किसी से भी मुकाबला करता रहा किसी तरह मंदिर बचे और यह कहते हैं कैसा मूर्ख है हम इनको इस जहालत से निकालने आए हैं और ये इसी में डूबे रहना चाहते हैं और जब उसको लगा कि अब कोई चारा नहीं बचा कोई विकल्थ नहीं बचा तो वो पुजारी मंदिर के शिखर से कूद कर आत्महत्या कर लेता है ये विश्ण स्वामी मंदिर की गाथा है तौफद लहबाब के जब यही बात श्रीवर लिखते हैं तो उसे खारिज कर दिया जाता है कि ये बेकार की बढ़ा चड़ा कर की गई कहानिया हैं कपोल कल्पित अब तौफद लहबाब कहता है तो कोई जवाब में इसको इग्नोर करते है बहरिस्ताने शाहिली जो एक और फार्सी का दस्तावेज है कोई चर्चा ने है चुप्पी है और उस समय जब चक सेना में आ गए थे तो फतैशा भी इन चकों के माद्यम से पहला उसका प्रधान मंत्री था शम्स चक अब ये सेना से प्रशासन में आ गए और सबसे खतरनाक सुल्तान के शासकों में प्रधान मंत्री हुआ काजी चक जिसने इतना अत्याचार किया कि श्रीवर लिखते हैं कि हिंदू जंगल जंगल पहाड पहाड भटकते थे और उनकी जिवहा जैसे कुत्ते की जिवहा मूं से लटकती है भूख और प्यास से भोजन ढूंडते हुए ये हाल हो गया है वहाँ के स्थान में प्रधान वो लिखते हैं कि कुछ मुसल्मानों का भेश धरकर अपने परिवार जनों को ढूंडते फिर रहे हैं परिजनों को छुपते चुपाते हैं कहीं मिल जाए कौन कहा किस तरफ कैसे भागा उनका पता नहीं है ये कश्मीर का फते शाह ने एक मुनादी करवा दी कि जो बवध या हिंदू पूजा अर्चना करता पकड़ा गया तो उसका दाहिना हाथ और बाई टांग काट दी जाए वहीं कोई मुकदमा चलाने की उसको ला करके उसका अपराद सिद्ध करने की आवशक्ता नहीं है तो श्रीवर लिखते हैं कि यदि कोई अपने पूरवजों का श्राध करता हुआ शूरे को अर्ग देता हुआ कहीं फुस्थुसा कर जप करता हुआ भी पकड़ा जाता था या उसको ये भखान हो जाता था क्यों को देख लिया गया है कुछ लोग आ रहे हैं तो वो अपना जनेयू निकाल कर फेक दिता था तिलक मिटा देता था कातर होकर हाथ जोड़ कर कहता था नभटो हम नभटो हम नभट नहीं होते यह स्थिती श्रीवर बताते हैं कश्मीर की आनंदवर्धन के कश्मीर की अभिनवुत के कश्मीर की श्रीमेंद के कश्मीर की जो दर्शन में, व्याकरण में गणित में, रसायन में, गीता के रहस्य में, एस्थेटिक्स में, पोईटिक्स में, शिल्प में, भरत मुनी के नाट्य शास्त्र की तीका में लिप्त थे। भूमिका में कहा कि उस समय के सामाज की जो नेता थे, जो अग्रणी थे, कुलीन थे, वो क्या देख नहीं पाए, भाप नहीं पाए, कुछ कर क्यों नहीं पाए। बहुत बड़ा प्रश्न है, क्या परिस्थितिया रही हैं? शोध का विशय है, कुछ बातें तो सामने हैं, हमारे पास उसके तथ्ये हैं, कि कैसे, किस छल से, किस शडयंत्र से, और किस हिंसा और बरबरता से, सामना था, समाज में ऐसी कौन सी विक्रतियां थी, ऐसी कौन सी कमजोरियां थी, जिस कारण देखते देखते, ये सब निपट गया, चौपट हो गया, लेकिन इस पर आज का समाज भी पुनराबलोकन करने को तयार नहीं है, इसको पढ़ने को जानने को तयार नहीं है, इसक जी ने सच ही कहा है, कि when we forget our history, when we ignore our history, we are condemned to repeating it in future over and over again. History first visits us as a tragedy and then revisits us as a farce. इसमें किसी बाहर को दोश देने का कोई लाब नहीं. चक रहे 20 वर्ष तक और आखरी चक था युसुफ शाज चक जब कश्मीर पर आक्रमण हुआ 1585 में अपर का, तो उसे बंदी बनाकर पठना में निर्वासित कर दिया गया, जहां वो मर्गर के दफन है. और फिर मुगल शासन की शुरुवात होती है कश्मीर में. जैसा मैंने कहा अकबर को लेकर के हमने बहुत महिमा मंदन किया है. जो पूरवर्ती शासन थे अकबर के, चाहे वो फतेशा का हो या उससे पहले सिकंदर बुठशिकन का हो. एक बहु संख्यक समुदाय को जब आप इस तरह आतंकित करते हैं, अर्थ विवस्था का छिन्न भिन्न होना, नश्ट हो जाना, तो फिर समझ में आता है. और ऐसे में राजस्व का घट जाना भी समझ में आता है. ऐसे में पूरी समाजिक विवस्था का छिन्न भिन्न हो जाना समझ में आता है. तो राजा के लिए वो भी एक बड़ी कश्ट की बात है, क्योंकि राजस्व कहां से आएगा, देने वाले कौन हों, काम करने वाले कौन हों? तो ऐसी मजबूरियों में अखबर जिसको राजस्व की भी चिन्ता थी, उसने पता किया भई, कौन थे, क्या थे, कैसे काम होता था, उन्हें वापिस लाओ. उसकी अपनी स्वार्थ थे और हम सोचते हैं, कि उसने उपकार करना शुरू किया, तो ये उपकार का भी समय आया, और समुदाय अपने तीर्थों को, अपने घरों को, अपने मंदिरों को, अपने परिजनों को ढूंडता हुआ, फिर लोटा, फिर बसा, जैनुलाब्दिन की भी यही वजह रही, क्यूं मैं उसे बहुत उदारवादी नहीं मानता हूँ, और हिंदूं के प्रती आशक्त या दया रखने वाला नहीं मानता हूँ, क्योंकि जब उसकी मा मरी, तो उसने एक मंदिर को उसका मकबरा बनाया, मंदिर तोड़कर, मेरे ननिहाल से ज़्यादा दूर नहीं है जैनुकदल के रास्ते में, उसको जैनुकदल ही इसलिए कहते हैं, यह जैनुलाब्दीन के नाम पर है, और वहीं उसकी मा का मकबरा है, आज भी उसके दीवारों पर आप संस्कृत में, और हमारे मोटिफ्स जो हैं, कमल है, उसकी उकेरी हुई आकरतियां, महां के स्थम्भों पर, महां के दीवारों पर देख सकते हैं। तो, लेकिन हम कुछ भी मान लेते हैं, हम बिच जाते हैं, और यही बात अकबर के समय में हुई, उसको हम कहते हैं, कि कश्मीर में पुना हिंदू फिर से लोटे हैं, तो बार-बार निश्कासित हुए, बार-बार लोटे हैं। लेकिन, यह काल जादा समय तक नहीं चला, जहंगीर, जिसको कहते हैं, कि वो बहुत झायफ्रिये था, उसने मुनादी करा दी, कि कोई हिंदू मर्द किसी मусल्मान औरत से विवान नहीं कर सकता। अलट की बात नहीं कहीं, कि मुसल्मान आदमी हिंदू औरत से विवान नहीं कर सकता। नहीं, वो जायज था, हिंदू मर्द किसी मिसल्मार औरत से शादी नहीं कर सकता, यहीं नहीं, उसने हिंदू कुलीन परिवारों को बाद्धे किया कि वो उसके अफसरों और सूबेदारों के साथ अपनी बेटियों का विवाख करें, हुमिलियेट करने की और दबाने की, अपना वर्जस्व स्थापित करने की, यह आम कोशिश है, नूर जहां जो जहांगीर की बेगम थी, जब वो कश्मीर आई, तो उसने शंकराचारे परवत से जहिलम तर पहाड पर एक बहुत सुन्दर सीढियों का सिलसिला था, जो गोपा साल पर जहिलम का जल लेकर शंकराचारे जाता था, परवत वहाँ, अभिशेख करता था, शिवलिंग उपर, उन तराशी हुई बड़ी-बड़ी शिलाओं की वो सीडियां खुदवा दी, निकलवा दी, उनसे एक मस्जिद बनवाई श्री नगर में, आज भी है, जिसको प मौलवी ने कि भाई, कितना खर्चाया है मस्जिद बनवाने में, सूर जहां को, मूर जहां को लगा कि ये मेरे इस काम से थोड़ा बिदका हुआ है, तो उसने गुस्से में कहा कि जितनी मेरी बाएं, पाउं की जूती का मूले नहीं है, उससे कम में बनी है, तो मस्जिद क ये अपमान सुनकर उसने हराम जाइज कर दिया उस मस्जिद में नमाज बढ़ना, तो बीसियों वर्ष तक वो मस्जिद यूँ ही, खड़ी रही वहां नमाज नहीं पड़ी गई, बर्नियर, जो उस समय के एक अंग्रेज इतिहासकार थे, येरोपियन हिस्टोरियन थे, उ जो बेश कीमती थे, बहुत सुन्दर थे, शाह जहां के दौर में भी इसी तरह, चौधा सूबेदार निक्त किये गए कश्मीर के, एक से बढ़कर एक आपताई, उसे भी बहुत भवन निर्मान का कामी मनाया जाता है, जिसने ताज महल बनाया, शाह जहां ने लालकिला बन जामा मस्जिद बनाई, ये बनाया, वो बनाया, उसका काल भी कश्मीर में बहुत भयानक रहा, मुगल काल ने एक के बाद एक पलाएन हुए, और सबसे बड़ा पलाएन तो औरंजेब के समय हुआ, उसका सूबेदार था, इव्तिखार खान, यहां सूफियों ने जब उसक की मदद की, अपने भाई को मरवा कर खुद बादशाह बनने में, औरंजेब से बड़ा एक भाई था, जो जिसको तक्त पर बैठना था, जो कश्मीर गया, उसने संस्क्रित पढ़ी, संस्क्रित पढ़ करके उसने सिर्रय अकबरी लिखी, जो उपनेशदों का अनुवार है फार्सी में लिखी गई ये पुस्तक योरोप में पहुचती है, इसका फ्रेंच में अनुवाद होता है, फ्रेंच लिंग्वा फ्रांका है योरोप की, फ्रेंच में अनुदित इस पुस्तक को जब जर्मन इंडॉलेजिस्ट पढ़ते हैं, तब उनका भारत आने का सिलसिल इसका शुरू होता है, उनकी संस्कृत में भारती है, संस्कृती में रुचि उत्पन होती है, ऐसे दाराशिकों की गर्दन उतरवाने में उन नक्षबंदी सूफियों ने मदद की औरंग्जेब की, और जब औरंग्जेब बादशाह बन गया, तो इन नक्षबंदी सूफ भटका था कश्मीर के, तो सुबेदार इफ्तेखार खां को बोला गया कि कश्मीर को मुसल्मान करो, और तब ये रलिव गलिव चलिव, रल जाओ याने मुसल्मान हो जाओ, गलिव याने गल जाओ याने मर जाओ, और चलिव याने अगर भाग सको जान बचाके तो भाग और हमारा एक पूर्वज खृपारामदत पांच सो लोगों का जत्था लेकर अनन्दपूर साहब आया गुरुतेग बहादुर की शरण में और कहा के जनेवी और तिलब की रक्षा करें आप सब परिचित हैं फिर कैसे गुरुतेग बहादुर जी का शीष लिया गया उनके श वो सारवजनिक रूट से उनका क्या हश्र किया गया और जिसके बाद गुरु गोविन सिंग्जी ने खालसा सजाए और उस इतिहास से आप सब परिचित हैं लेकिन ये कश्मीर द्वारा ही कश्मीर की परिस्तितियों द्वारा ही प्रेरित घटना क्रम है इस कालखंड में भी कश्मीर ने बहुत जुल्म बहुत अत्याचार देखा और इसके बाद जब मुगलिया शासन औरंजेब के शासन के बाद धलने लगा तो एहमद शाह अबदाली ने 1753 में 1752 में कश्मीर को मुगल सामराज्य से छीना और दुर्रानी बंश का वहां जो माना जाता है कि अब तक के जो तीन काल रहे सुल्तानों का काल, चकों का काल और मुगलों का काल इन सबसे ज़्यादा भयावा था यह पठानों का काल आप सोची है हम लोग तो कन्या पूछ के अभी हटे हैं न नवरात्रों में छोटी-छोटी कन्याओं के फूजा की है कश्मीर में माता पिता को अपनी कन्याओं के नाख कान काट डालने पड़ते थे, गाल खुरच देने पड़ते थे क्योंकि उनके सुन्दर चेहरे को देखकर कोई पठान उन पर हावी न हो जाए आप सोचिए माता पिता अपनी बच्चियों को बच्पन में बद्शक्ल करने पर क्यों मजबूर हो यह परिस्थिती थी और जब अति हो गई फिर एक मेरे पूर्वज बीर बलधर अपने बेटे के साथ महराजा रंजीत सिंग के पास आये और कहा कि हमें मुक्ति दिलाई है महराज रंजीत सिंग को विश्वास नहीं हुआ तो उन्होंने कहा कि क्या ये ट्रैप है क्योंके वो एक दो बार कोशिश कर चुके थे सेना सफल नहीं हुई थी उन्होंने कहा ये मेरा बेटा अपने पास रखिये यदि आपको सेरा भी संदेव हो तो आप इसको मार दीजी तो बीरबल धर के साथ उन्होंने सेना भेजी जिन्होंने पठान वंश का सुर्यास्त किया कश्मीर में 1819 में तो 1349 से 1819 ये 480 वर्ष का काल खंड है जिसमें कटते कटते घटते घटते कश्मीर की जनसंख्या में से हिंदूं का अनुपाद दस्वंद्रा पितिशत रह गिया उसके बाद एक काल आता है जिसमें थोड़ा सहज रहे महराय रंजी सिंग बहुत सेकिलर आदमी थे उन्होंने किसी मुसल्मान को हिंदू या सिक नहीं किया उन्होंने किसी छीने हुए मंदिर को वापिस नहीं लिया किसी मस्जिद को नहीं तोड़ा किसी मस्जिद की एक नीट नहीं हटाई कुछ नहीं सब यथावच चलता रहा फिर अंग्रेजों का काल आया महराजर रंजीत सिंग हारे एंग्लो सिक वार्ड में दोगरा शासन आया दोगरा शासन लगवग सौ वर्ष रहा ये रेलेटिबली पीसफुल टाइम था लेकिन आप सोचिए अब तक 80 प्रतिशत से ज़्यादा जनसंख्या कश्मीर की कश्मीर घाटी की इस्लाम स्विकार कर चुकी थी और उसमें हिंदू अल्पमत में आ रहे थे और अल्पमत में रहते हुए आप एक बहु संख्यत इस्लामिक समाज में कैसे रहते हैं रह पाते हैं इसकी कल्पना कीजिए तो क्यूंकि शासन सिख और हिंदू के हाथ में था तो उतना आतंक नहीं था लेकिन एक एक आक्रामक्ता थी एक सहजता का भाव था उसके बावजूद हम रहते रहें बहुत बड़ी घटना घटती है 1931 में 13 जुलाई के दिन जो आधुनिक इतिहास में तो मध्ययुगीन इतिहास की बात नहीं कर रहा है अभी 100 साल भी नहीं हुए इस घटना को एक बड़ा आयोजित हिंसक उपक्रम था शेख अब्दुल्ला के नेतृत्व में जिसमें फिर से पलायन होता है और इसके उपर मैंने एक डीटेल आर्टिकल रिसर्च आर्टिकल लिखा है इस प्रूथ अबड़ 13 जुलाइ 1931 माटर्स ये महीनों चलती है त्रासदी जिसमें हिंदूों को उनके घरों को उनकी दुकानों को उनके गवसायों को उनके मंदिरों को चुन-चुन कर लूटा जाता है तोड़ा जाता है लोगों को मारा जाता है जिन्दा जलाया जाता है और ये केवल स्रीनगर कश्मीर घाटी में नहीं ये फैल जाता है मुझफराबाद में होता है कोटली में होता है मीरपुर में होता है अन्यक शित्रों में दूर दराज के होता है क्योंकि अंग्रेज इसमें शामिल था अंग्रेज चाहता था कि ऐसा दंगा हो क्योंकि उसे मालूम था ये एक मात्र ऐसा राज जहर रियासत है जो मुस्लिम बहुल है जिसका राजा हिंदू है और वो राजा उनकी बात नहीं सुन रहा है गिलगेट बल्टिस्तान उन्हें 99 वर्ष की लीज के लिए चाहिए था और ये राजा बहुत राष्ट्रवादी था राजा हरी सिंग इसने कहा कि आप लोगों के दिन वापिस जाने के आ गए हैं लीज भीज भूल जाएगे तो शेख अब्दुल्ला को पटा कर मैं समय के अभाव में इसके डीटेल में नहीं जा रहा हूँ वो ये दंगा आयोजित करते हैं 13 जुलाई से ये दंगा शुरू होता है इस पर अंग्रेजों के लिखे हुए दस्तावेज हैं उस समय के पत्रकारों के लिखे हुए आर्टिकल्स हैं डीटेल्स हैं सहर उपलब्द है ये हमारा पांचवा एक्जोडस है छटा एक्जोडस है 1947 में जब कश्मीर पर पाकिस्तान का आक्रमन होता है कश्मीर को अभी पाकिस्तान को बने हुए ढाई महीने नहीं हुए कश्मीर हथियाने के लिए वो कबाइलियों के वेश में अपनी सेना का प्रवेश कश्मीर में कराते हैं और कश्मीर आने से पहले वो मुझफराबाद को पौतली को मीर्पुर्ट को लूटते हुए उपर सकर्दू में, गिलगिट में जो आतंक मचाते हैं तो वहां से फिर हिंदूों का, सिखों का बाउद्धों का पलायन है जो छटा पलायन श्री नगर से भी तब पलायन करते हैं लोग क्योंकि ये पठान बारा मुला को चीरते हुए श्री नगर के शाल्टेंग तक पहुँच गए थे और इन्होंने जो बरबरता की है रास्ते में हिंदूों के साथ लोम हर्शद है तो इस तरह कटते कटते घटते घटते 1990 तक आते आते हिंदू कश्मीर घाटी में मुश्किल से 4-5 प्रतिशत रहे गए थे लेकिन सबसे कष्ट दायक पलायन है 1990 का पलायन केवल इसलिए नहीं क्योंकि वो हमारी स्मृति में ताजा है वो हमने स्वयम भोगा है हमने इसको स्वयम देखा है अब बाकी सबके बारे में तो पढ़ा है वो इसलिए भी क्योंकि 1947 तक का पलायन छटा पलायन भी उस भारत में हुआ जिसके बारे में कहा जाता था कि वो स्वतंत्र नहीं था छोटे छोटे राज्यों में बटा हुआ था इसकी अपनी कोई सेना नहीं थी उसका कोई अपना समिर्धान नहीं था वो ऐसे समय में हुआ जब मानवा भिकारों की कोई चेपना नहीं थी क्या करते इसको अपना दुर्भाग्य मान कर छाती पर पत्थर रखके सहलिया यह जो साथवा पलायन है 1990 का एक राष्ट था पंदरा लाग की बड़ी फॉज थी सुप्रीम कोट, हाई कोट सेशन कोट की पूरी शंखला थी पैरा मिलिटरी फोर्स थी पुलिस थी जीता जागता प्रेस था 1948 के Human Rights की United Nations की मानवातिकारों की गोशना थी जिस पर भारत ने हस्ताक्षप किये United Nations का एक प्रिंसिपल है Responsibility to Protect R2P हर देश के शासन पर ये उत्तरदाइत्व है अपने अस्तरदी में आने वाले जन की रक्षा करेंगा इसके अधिकारों की रक्षा करेंगा इसकी संपति की रक्षा करेंगा ये सब धरा का धरा रही है हमारे आठ सो सांसदों की चुनीवी संसद और एक मजबूत प्रान मंत्री वारा चलाई गई सरकार और उसके ये सब अव्याय किसी काम नहीं है कुछ नहीं हुआ और लाखों लोग अपने घरों से उजड़ कर देश भर में सिर्च छुपाने की जगा धूनने को मजबूर हुए मार कर सामुविक नरसंभार करके अपरट होकर बलातकार जेल कर अपने घरों को लुटता हुआ मंदिरों को तूटता हुआ देखकर जान बचा कर अपने बूढे मावाब बच्चों को किसी तरह सुरक्षि स्थान पर ले जाने की जुगत में कश्मीर छोड़कर बहार हैं और आज 35 वर्ष हो गए बहार हैं उनके किसी भी हत्या को, बलातकार को, अपहरण को, लूट पाट को, अपमान को आज तक एक दोश के रूप में किसी पर सिध्ध नहीं किया गया है किसी पर मुकदमा नहीं चलाया गया है किसी को सजा नहीं किया हजारों F.I.R. से हैं दो कोई न害 प्तेया नहीं दी है छोड़िये वो सब आज तक किसी को एक धेला मुआवजा नहीं दिया गया है यहां सडक पे कोई highway पर कोई accident हो जाए कोई train accident हो जाए accident छोड़िये कोई accident होते होते बच जाए किसी हवाई जाज का commission of inquiry बैठ जाती है यह च्छाना जाता है, जूंडा जाता है कि यह human error था, कि technical error था, कि sabotage था, कि क्या था हमारी इस जाती यह विद्धवन्स पर, इस genocide पर कोई white paper नहीं है कि सरकार इतिहास में ही दर्ज कर दे कि हुआ क्या था भई, पता तो चले, आप ही के आकलन से क्या हुआ था, आप चलिए जूठी बोल दीजिए, कुछ लिखिए तो, बताईए तो, कोई मुकदमा तो चले, किसी पर दोश तो सिद्ध हो, ऐसा कुछ नहीं हुआ, किसी को, कोई एक शतिपूर्ती नहीं मिली है, आज भी ऐसे कैंप, शरनार्थी कैंप चल रहे हैं, जिसमें हजारों लोग हैं, और पीड़ी दर पीड़ी, मर खप रहे हैं, इस प्रतीक्षा में कोई आके उनसे साक्ष मांगेगा, कोई पूछेगा भई, बताओ तो, नौ प्रधान मंत्री हुए, आज तक कोई प्रधान मंत्री वहाँ मिलने नहीं गया, कुछने नहीं गया किसी से, हाँ, उनके नाम पर कभी कभी भाशन होते हैं, कि उनके लिए ये करना है, वो करना है, अपने ही देश में शरनार्थी हैं, और अब दो पीड़ियां जा तो फिर ये अस्मिता भी नहीं बचेगी, क्योंकि अभी भाशा बोलने वाले, वो बच्चे नहीं आ रहा हैं, जो अपने परिवेश में रह करके भाशा सीखते हैं, सत्तर असी प्रतिशत विवाह जो हैं, समुदाय के बाहर हो रहे हैं, उनकी संताने, कितना कश्मीरी सीख जानेंगी, स्वाइम को मानेंगी, खान पान, वेश भूशा, काम काज, परिवेश के अभाव में सब बदल गया है, बदल रहा है, तेजी से बदल रहा है, इसके विशे में सरकारी योज़ था, पूरी तरह उदासी में हैं, 1947 में जब भारत स्वतंत्र हुआ, सैकड़ों वर्ष की दास्ता के बाद, तो सब कुछ सो मना रहे थे, कश्मीर को जब शेख अब्दुल्ला को सौपा गया, फिर एक मुसलमान को सौप पिया गया, उसी अवसर पर, नहरों की जिद के चलते, तो हमारे लिए क्या उपाय बचता, उस शेख अब्दुल्ला ने सब्ता समालने के बाद, पहला काम ये किया, कि जो माहराजा का प्रधान मंत्री था, रामचंद्र काप, उसको बंदी बनाया, बंदी बनाकर जब उसे सब जेल से हाई कोट ले जाया जा रहा था, उसके हाथ रसी से बांदे गए, और उसको पैदल गलियों सड़कों पर चलाते हुए हाई कोट ले जाया गया, और लोगों को इकठा करके उस पर कूड़ा फेका गया, ठूका गया, मल फेका गया, गालियां दी गई, पत्थर मारे गया, उस रामचंद्र काप तुक प्रधान मंत्री था, और ये सब नहरू ने, होने नहीं दिया, करवाया, और ये रामचंद्र काप का अपमान नहीं था, ये हम हिंदूओं को बताया जा रहा था, शारजनिक तौर पे, कि तुम्हारा क्या हश्र होना है, अबी देखो, उस शेख अब्दुल्ला की ये टिपणी थी, कि मैं उन हिंदू महिलाओं से बरतन मंजवाऊंगा मुसल्मान धरों में, तब शांती पड़ेगी मज़े, ऐसी स्थिती में तो नभे से पहले ही चंचं कर बाहर आना शुरू हो गया था हिंदूओं का, क्योंकि आप मेधावी छात्रों को भी उच्च शिक्षा में एड्मिशन नहीं तेंगे, सरकारी नौकरी नहीं तेंगे, प्रतारित करेंगे, सामाजिक तो तो कौन रह पाएगा? मेरे पिता की पीड़ी को कश्मीर से बाहर आना पढ़ा पढ़ने के लिए, नौकरी के लिए, मुँपर कहा गया, तुमारे लिए तो पूरा देश पढ़ा है, यहां क्यों हो? उनसे ये 4-5 प्रतिशत हिंदू भी बरदाश न समविधान को कश्मीर में लागू नहीं होने दिया गया, और कश्मीर में जो समविधान दिया गया, उसमें अलपसंख्यक नाम का एक शब्द नहीं रार कभी, हाँ, कश्मीर का मुसल्मान खुद को अलपसंख्यक कहता रहा, और उस अलपसंख्यक के नाम पर जो देश के सम इधान में प्रावधान थे वो हजम करता रहा और ये देश ऐसा होने देता रहा और आज भी हो रहा है कोई नई बात बड़ी बात नहीं है तो कश्मीर आज अपने आप में जहां की है उस भविश्य की जो इश्वर ना करें इस देश में घटने वाला है ऐसा मेरा मालना है और ये बात अगर चुपती हो बुरी लगती हो तो मैं इसके लिए शमाय आचना कर लूँ लेकिन इस विश्य में जूट बोलने का पाप मैं आपसे नहीं करूँ हम विकास कर रहे हैं विकास की सनक में हम वो सब कुछ कर रहे हैं जिसकी इस देश को आवशकता है लेकिन इसलाम के इस देश में आने से पहले हम कितने विक्सित से वो हवारा स्वर्ण काल था बहुत विक्सित थे बहुत संपन्न थे अंग्रेज या इसलामी लशकर इस देश में ना तो पर्यटन के लिए आए ना तीख थाटन के लिए आए वो इस देश की संपनता और विकास से आप करशित होकर आए थे हैं माल देखकर आए थे हम इसलिए मारे गए हारे गए क्यूंकि हमें कब संकट बोध नहीं था शत्र बोध नहीं था हम भूत विक्सित और संपन्वे थे, हमारे यहां तक्नीक थी, शिल्प था, रसायन था, ज्ञान परमपराईं थी, हम नक्षत्रों की गती दिशा सब भूत अच्छे से भाव लेते थे, अचूख गणना करते थे, अच्छा कवराईं की सोने चांदी की अच्छी परक थी, हमारे पास सब कुछ अच्छा था, तो संकट बोध और शत्र बोध नहीं था, और उससे जो एक दाईत्व बोध आता है, वो तो होना ही नहीं था, आज भी उसका नितान तभाव है, तो दो हजार सेंटालिस तक हम जिसे एक विक्सित राष्टर को बना रहे हैं, मात्र भूमी के रूप में गाय को पाल पोस कर हटा कटा कर रहे हैं, दो हजार सेंटालिस में वो किस कसाई को सौंप के जाएंगे, इसका बोध रखना बहुत आवश्चे हैं, वरना कश्मीर जैसा द्रिश्टान्त तो हमारे सामने हैं, अगर आँखें खोल के देखना चाहें तो देखना, मुझे लगता है, मैंने समय जो मुझे दिया गया था, उससे बहुत अधिक ले लिया है, इसके लिए शमायाचना, बिल्कुल भी नहीं, समय आपने अधिक ले लिया, समय से ये तो अतीद की बातें थी, और बिल्कुल भी मैं नहीं ही चाहता था कि इस बात को हम रोकें, क्योंकि आपने नकेवल हमें इतिहास से परिचित कराया, इतिहास के भीतर रहने वाली उस अंतरधाराओं से आज परिचे हुआ हम लोगों का, जिसके बारे में हमें समाने रूप से किताबों में और जगा पढ़ने को नहीं मितता, और उससे भी बड़ी बात है कि आपने जिस तरह के अपने रिदे की बात गुद्धी में सैयमित करके प्रस्तुत किये है, वो नितांत प्रिशंस्निय है, मैं नहीं चाहता था कि आप अभी रुकें और इस सारे इतना व्यापक ये जो परिद्रिश्य है, इसको अभी आप और अधिक अग्रिसर करते हैं, क्योंकि बहुत कुछ ऐसा है जो हमें नहीं पता और पता नहीं, इसलिए वो मैसूस आम हिंदुस्तानी कर भी नहीं पाता हैं, और निश्चित रूप से इस बात को यहीं हम नहीं रोकेंगे, इसके आगे चलेंगे और इसका सीरीज के रूप में इसको हमारी इच्छा है कि इसको अग्रिसर करें, लेकिन चलिए, अभी हम बहुत इसका विस्तार ना करते हुए, कुछ प्रशन, कुछ टिपनिया, कुछ जो भी बाते हैं, उनको हम आपके साथ सांजा करना चाहेंगे, तो सबसे पहले डॉक्टर रविंदर कुमार जी ने अपना हाथ खड़ा किया है, वो अपनी बात अपने साथ रख लेंगे, उसके बाद जो भी आप में से सज्जन अपनी बात रखना चाहते हैं, अपनी रखना चाहते हैं, आशिदो जी पहले तो आपका मैं बहुत आभा कही है, वो निश्चीत रूप से अकल्पनिये भी है मेरे लिए, और सच तो यह है कि उनके द्वारा सुनने के बाद रोंग्टे खड़े करने वाली बात है, हिर्दय वितार रख दृश्यत पन होता है, जिसके बारे में जान भूज़ करी मैं तो कहूंगा, कि हमारे यहां स तुनतता के बाद इतिहासकारों ने इन तथ्यों को छुपाया, और मैं इसलिए कोई शब्द नहीं है मेरे पास उनकी प्रिशनशा के लिए अभिवादन के लिए, हाँ एक दो बाते हैं मेरी जिग्यासा, आम तोर पर हमें यह पढ़ाया गया, और उसको हमने भी आगे पंडितों का आर्थिक सामराज्य था, सुनता के बाद भी उन्होंने मुस्लमानों का शुषन किया, और इसलिए 1990 की घटना उस शुषन के वरुद प्रतिक लिया थी, और एक सर आज के संदर्में मैं जिग्यासा है मेरी पंडिती से, कि क्या वो सोचते हैं कि क्या ऐसा समया आप आएगा कि जब कश्मीरी पंडित सर सम्मान वापिस कश्मीर घाटी में सर सम्मान जीवन व्यतीत करने के लिए वापिस जा सकेंगे निकट भिष्य में, क्या उनको सरकारें, चाहे वो लोगतांतित तरीके से चुनेगे कि कश्मीर की सिरकारों वर्तमान या केंदरिक स सरकारों कि वो उनको ऐसा आश्वाष्टन रे पाएंगी मनुवेग्यानिक रूप से कि वो वापिस जा सकेंगे, ये मेरी एक जिग्यासा है, जिनका मैं प्रणिजी से चाहूंगा कि वो इसके उपर भी प्रकाश्ट आने है, थैंक, धन्यवाजी जी. सर, आप एक साथ सभी प्रश्टम को लेना चाहेंगे या एक एक करके इसी तरह से टिप्डिंग करना चाहेंगे उनके, अन्म्यूट कर लीजे सर, अगर इससे मिलते जूते कुछ अन्यवी प्रश्टम हों तो मैं एक साथ इन पर, ठीक है, देख लेते हैं, तो पहले सुभ करनी जी बेंगलाओर से शाइद भो भी अपनी बात रखना चाहेंगे, पहले सुभाष जी, अच्छो जी धन्यवाद, कश्मीरी में दो शब्द, कश्मीरी में दो शब्द बोलना चाहूंगा, आप लोग बोड़ा सा हमें अपनी किंजाइश रख लिए गया, सुषीर जी मैं इसका ट्रांसलेशन भी आपको बता दूगा, कि जी हलका हो जाता है, जब कोई कश्मीरी में रिस्पॉंट हो जाता है, तो शब्द हलका जी हो जाता है, मैंने इनको सिर्फ यही बताया, कि आपने हमारी पूरी समाज के लिए जो कहा, वो बहुत ही सही करा, पर सपी करा मैं आपके वक्ताओं को एक और बात सांजा करना चाहरा हूँ, मेरा कोई सुशील जी से प्रश्ण नहीं कि मैं और सुशील जी तो सभी प्रश्ण ही बन गया वी पारत वर्श में, जब हमारा नाइनटी में लोग दरबदर हो रहे हैं तो मैं उसक्त लखनों में था, उसक् मुख्यमंत्री थे मुलाइम संधी का, वहां एक LDA के बने हुए कुछ फ्लैट्स पड़े हुए थे, उसमें पानी बिजली था निंग, यह पने हुए थे, जैसे सरकारी उन टाइम पे एक्स्टेंशन बनाया करते थे, तो हम लोग उनी किसी तरह से थोड़ा बहुत अपना साहस बढ़ा करके मुलाइम संधी से मिलने का प्रयास किया, उन से कहा कि ऐसे हमारे कुछ लोग हैं जिनको सरकारी नोखनी के आवज में लखनो में रहना पड़ेगा, लेकि उनके पास कोई दरोधीवार बिचार उनके पास है नहीं, तो आपका यह कानपुर रोड पे जो अबी तक कोई अलॉट्मेंट हुआ नहीं है फ्लैट का, यह कुछ समय तक इनको देदी जलता के बेचारे दफ्तर वफ्तर में अपना ज्वाइन करेंगे, वो तक तक रहेंगे, आप बरोसा नहीं करेंगे, एक मुक्षमंत्री ने हमें क्या कहा, एक मुक्षमंत्री हमें कह कोई हमारी वथा सुनने के लिए नहीं था. यह मुक्षमंत्री हमें कहता है, यह कहने के बदले कि अच्छा आपका यह प्रॉबल्म है, अच्छा में देखता हूं, मैं बात करूंगा, मैं आप दो दिन में बता दूँगा, यह वो हमें नहीं कह रहा है, वह उल्टा डांट रहा है कि भाई आप अपना कैसे छोड़ेगा भाई कोई गाउ अब हम उसको कैसे पताएंगे भाईया हम कही ड़केट तुम्हारे आगरा वाले ड़केट से वहाँ लड़नी रहे हैं वहाँ एक पॉर्टी सेवन और मिजाईल गंज चल रहे हैं जी जी बिलकुल मैं सोचा प्रचा जाना चाहिए था क्योंकि ये आप लोग नहीं बताएंगे तो ये कहां पता लगेगा अख़बारों में तो ये छपने से रहा है इस तरह से अख़बार की बाद तो छोड़ दीजा अख़बार तो बिखे हुआ है समाज है वो तो बिखा हुआ है उसको तो पूछ के ग्रह मंतरी मुफ्ती मुहमर साइथ थे जो की उत्तर प्रदेश के मुझफ़ा नगर से जो की मेरा ग्रह जिला है जहां मेरा बच्पन बीता है वहां से थे वो तो उस समय यही प्रसितिया थी जो उनका सवाज जी ने जिकर किया है कि जो कश्मीर से बाहर का भारत था वह का जन मानस पूर्न नत्या उदा सीन था और वस समय बीजेपी और लेफ्टिस्ट भी वीपी सिंग की सरकार को समस्थन कर रहे थे किसी ने भी पार्टी ने इनका विरूद में उसको सरकार को गिराया नहीं था ठीक है जी अर्विन जी बहुत संग्चेत मैं और उसके बाद क्रोफेसर डॉक्टर बीन अगर्बाल जी राजस्तान छेलाजिया प्रोफेसर बिना जी वी राजस्तान से और काश्मी हैविसम के उपर सबसे बड़ी विद्युशी इस वक्त हैं और दी बहुत बड़ा प्रजेक्ट भी इन्होंने कश्मीरी शेविजम के भद्धी आंदोलन पे उन्होंने पूरा किया है। निशकर्ष के रूप में या मेरा जो अधेयन प्रानम मैंने किया था, उसके लिए मैंने बेस जो लग रखा था, हाइपोथेसिस रखी थी, कि शायद भक्ती जो हमारी देवताओं के प्रति आराधना है, या जो हमारे स्टोत्र है, या हमारे जो उत्सा में आपने बताया कि म मतलब किस तरह से उन लोगोंने नुकसान पहुचाया, लेकिन फिर भी मुझे लगता है, आज की तारीक में भी अगर हम भक्ती को जिन्दा रख पाएं, अपनी सहन शक्ती को बढ़ाने का वो साधन हो सकती है, और मतलब सहन शक्ती तो जरूरी है जीने के लिए, जो भी हमा भी हमादा रहा है, या अब जो हो रहा है कश्मीर में पिछले इस साल तुला मुला का उत्सव दोनों समुदायों ने मिलकर न्यूस जैसी बनी, हम लोग तो न्यूस ही जान पाते हैं कि दोनों समुदाय मिलकर उत्सव मना रहा हैं, या वो जो अभीनाव गुप्त की तो मैं यह पूश रही जानना चाहती थी आपसे, क्या कि आप भक्ती, सहन शक्ती का पर्याय हो सकते हैं, या यह एक पलायनवाद की दृष्टी है, या आज की तारीक में क्या संदेश है? किसी और का कोई अभी टिपनी करना चाहा रहे हैं, कोई नहीं तो चलिए, आप दौक साब एक उत्तर दे दिजिए, इस सारी विशेप पर, उसके बाद अश्विनी जी जी, धन्यवाद, देखें, ये प्रचारित किया गया कि जो पहला प्रशन था कि कश्मीरी हिंदू समुदाय जो हैं, कश्मीरी पंदित जिने कहार जाता है, वो कश्मीर पर हावी थे, अर्थ तंत्र पर, प्रशासनिक तंत्र पर हावी थे, और इसके कारण एक द्वेश उ इन्सा आई और इस कारण हमें बुगतना पड़ा, एक और कहानी भी प्रचलित है, और वो कहानी है कि एक समय में बहुत से मुसल्मान चाहते थे कि वो हिंदू धर्म में लोट आएं, और फिर कश्मीरी पंदितों ने राजा से कहा कि ऐसा नहीं कर सकते, ऐसा करेंगे तो हम विरोध करेंगे, हम आत्मदा करेंगे, हम ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे, तो इस वजए से कश्मीर फिर भी मुसलिम बहुल रहा और आज देखिए हम उसी का भुगत रहे हैं कि उस वक्त हमने आने नहीं दिया, हम ब्राह्मन थोड़े नक्चड़े होते हैं और इन सब बात जब आप पीडित को ही दोशी बनाते हैं उसकी नी परिस्थिति के लिए और बच निकलने का मौका देते हैं उसको जिसने उस पर अत्याचार किया यह एक बहुत काम्याब और चिर्परिचित तरीका है न्याए न देने का और आत्यताई को बच निकलने का कश्मीर का जो हिंदू समुदाय है मैं इस विशे को पूरी आग्रह के साथ आपको कहूँ कि वह पांच प्रतिशत जो बच गया था उसके हाथ में केवल पढ़ाई लिखाई बची थी उसके पास जमीने नहीं थी उसके पास कारोबार नहीं था वह नौकरी पेशा समुदाय था हाँ क्योंकि अब उसके पास केवल पढ़ाई लिखाई थी तो वह डॉक्टर भी बन जाता था वह इंजिनियर भी बन जाता था वह अकाउंटेंट भी बन जाता था वह वकील भी बन जाता था वह आकिटेक भी बन जाता था वह बैंकों में भी काम कर पाता था क्योंकि बैंक जो थे वह अधिकांश कश्मीर की सरकार के बाहर थे insurance companies में उसको काम मिल जाता था क्योंकि वो सरकारी खिर्ट में केंद्रिय सरकार के उपकरमों में थी वहां उसके साथ भेदभाव नहीं होता था और उपेक्षा और अत्याचार और भेदभाव के बावजूद वो जिन्दा था और रह पा रहा था और सहते सहते मुझे नहीं मालूम आप में से कितने लोग एक छोटी से अल्पसंख्यक समुदाय के रूप में एक आक्रामक बहुसंख्यक संप्रदाय के साथ रह पाएं हो कहीं उसका अनुभव लिया हो एक सज्जन ने कहा कि वो मुजफर नगर में रहते थे वहाँ पर तो इसकी गुंजाईश थी कहीं उनके महले के बीच एक या दो हिंदू घर बन करके रहे कभी और जाना कि वो अनुभव क्या है हमारे साथ 1990 में जब सब कुछ हो रहा था तब देश भर में शिला पूजन का कारिक्रम चल रहा था मैं आपको संदर्व के रूप में बताओ थोड़ा और ऐसी ही भ्रांति क्योंके कश्मीरी पंडे तब पढ़ लिख गए तो वो आई-एस बन जाते थे वो कॉम्पटिटिव एक्जाम में जाते थे वो डिप्लोमाट्स बन जाते थे तो चुबते ठेके हैं ये लोगे और बड़ा द्वेश पालने का कारण बन गया था हम लोगों के खिलाब और पूरा जो राजनेतिक परिद्रिश्य था एक स्पेक्ट्रम था जिसे आप जिसमें हर शेड की हर आइडियोलोजी की राजनीति संभिलित है मैं बताता हूं उन्होंने कैसे लिया हमको जो लेफ्टिस्ट था लेफ्टिस्ट राजनीति जो थी पॉलिटिक्स थी उसने कश्मीरी पंडित हिंदू को बुर्जुआ के रूप में देखा जो वाइट कॉ जो दलित राजनीति थी देश की उसके लिए ये ब्रह्मन था तो ब्रह्मन था तो फिर हमारा इससे क्या लेना देना है जो मुलायन सेंग लालु यादव वाली पिछडी राजनीति थी उसके लिए अगड़ा था तो अगड़े से क्या लेना देना है तो इसलिए उसने भी उपेक्षा की जो कांग्रेसी राजनीति थी जो अलपसंख्यकों की राजनीति करती थी उसके लिए ये बहु संख्यक था और बहु संख्यक भी उस जगह पे जहां अलपसंख्यकों का बोलवाला है तो क्या लेना देना है उसके लिए प्रात्मिक्ता जो है वो मुस्लिम वोट बैंक था तो उसने भी उपेक्षा की अब बची ये हिंदुत्व वाली राष्ट्रवादी राजने के उसके लिए हम जवाहरलाल नहरू और इंद्रा गांधी के रिष्टदार थे कश्मीरी पंडित थे न सेही ह उसके लिए हम ये नक्चड़े जो अपने अनुपाद से कहीं ज्यादा सप्ता का सुक्ष भोग रहे थे शासन कर रहे थे हम वो थे मरने दो सालों को तो हम अपने देश में अगर अनाथ हो गए उपेक्षित हो गए और आज भी हैं तो उसके कारण धूनने के लिए कोई विशेश शोद की आवशक्ता नहीं है मानस में हमारे एटिटूड में व्यवहार में आपको ये दिख जाएगा मैंने आपके सामने पूरा स्पेक्ट्रम रख दिया है इसके बाद कौन बच्चता है ये है in जवार ळल्यों नहीन तो क्श्मीरी पंडित था ना इन्रा गांधी तो कश्मीरी वोट देता था उत्तरप्रदेश किसको वोट देता था क्या क्वांग्रेसी वोट पूरे देश में नहीं पाते थे लेकिन जवाहरलान नहरू और इंद्रा गांधी हमारे रिष्टेदार थेराए गए तो अब भुगतिये बहुत आश कर लिए आप लोगों ने आईए थोड़ा भुगतिये तो ये परिस्थिती है कोई मुह से बोलता नहीं है मन में ग्रंथी पाले बैठा है उसके व्यवहार में दिख जाते हैं दो चार मिनिट बात करने से पता चल जाता है कि वो कहां टिका है इस विशेदा और ऐसे में आप कहें कि हम थोड़ा भक्ति की और ध्यान दें थोड़ा सहन शक्ति बढ़ाएं क्यूंकि आपने हमारे भक्ति आंदलोनों पर अध्यन किया है तो कश्मीर में उसी चौधमी शतापदी में जब इसलाम आ रहा था और वो देख रही थी कि इसलाम क्या कर रहा है तेरा सो बीस में पैदा हुई जब तेरा सो उन्तालिस में पहला सुल्तान आया तब वो उन्निस वर्ष की रही होंगी तेरा सो बानुवे में उनका निधन हुआ तब तक सिकंदर बुद्ष शिकन आ चुका था मीरहली अमधानी आ चुका था मंदिर तोड़े जाने शुरू हो गए थे पलायन आरंब हो चुका था तेरा सो पिच्चासी में उनके ललवाकों में आप देख सकते हैं वो कैसे चेता रही हैं समाज को और कैसे शिवोनमुख कर रही है वो कह रही है कि कोई बात नहीं मंदिर तूटा आपके भीतर एक मंदिर है कोई बात नहीं यह जगत्तु माया है आपको ब्रह्म में विश्वास रहता है उनके वाक इतने प्रचलित हुए उन्होंने कहीं लिखे नहीं किसी कागस पर नहीं लिखे वो उस समुदाय के मानस पर अंकित हो गए और जन्शुतियों में जीवित रहे वारता लापों में जीवित रहे समवादों में व्यवहार में जीवित रहे आज भी वो जीवित हैं और यदि आपको उनके अनुवाद मिल जाए तो देखिएगा कि ये समाज कैसे अपनी आस्था को बचाए हुए गटते-गटते-गटते यहां तक पहुंचा है जी अर इसके बाद दो लोगों का और टिपनी है श्री अजय भार्गा जी जो कि सीनियर वेरी सीनिर जनरलिस्ट चंदिगण में है उसके बाद डॉक्टर प्रुवेसर रमेश वर्मा जी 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 अजय जी आवाज़ारी है हां जी आजय आजय आटिगे शुषेल जी को पहले बहुत-बहुत बदाई जिस इनसाइसे परस्पेक्टेब में उनोंने सारा ये हमारे साथ शेर किया थौट और हिस्टरी एक बड़ा अभधर सा सवाल है सुषेल जी कि आपने जी आचे गत मतलब एक्जोटिस गुनवाए हैं जो पंडितों के हुए हैं फ्रॉम काश्मीर अजयन के मेरा एक वैसे अभधर सवाल है मैं उसको पहले ही कह रहा हूँ इस नौट वेरी गेस्वाल कोस्चिन क्या कारण है कि कभी कभी भी कोई रिजिस्टेंस ग्रुप नहीं बना क्या कारण है कि इतनी सेंचरीज में काश्मीरी पंडित या काश्मीरी समाज जो पंडित समाज है इसमें कभी किसी स्टेज पे कोई रिजिस्टेंस शो करने की शक्ती के उनहीं आई क्या कारण है कि हम गुर्टेग बहादूर के पास गए हम महराजर रंजीर सिंग के पास गए लेकिन लोकल ऐसा रिजिस्टेंट मुवमेंट या एफट क्यों पर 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 प्रिक्रपया के उन्हें तो बिलॉंग करते हैं उस सारे सिसाइटी को परहप्स तुम बैठे बैठे मुझे थोड़ा सा यह जिग्यासा जारी है कि वाई कुंट वी रिजिस्टेट अट एनी स्टेज इन दे लास्ट फाइवंड़ यह सीधा प्रष्ण यह है कि हमने हथियार क्यों यह उठाए जब हमारे पर हथियारों से ही हमला हो रहा है लेकिन इस प्रष्ण के साथ पहले एक बर रमेश वर्मा जी का भी प्रश्म ल मस्कार गरता हूँ क्योंकि जाने अंजाने हम यह चीज़ें जो थोड़े से भी जानकार रहे हैं इतियास के पढ़ती है वैसे मैं फिजिक्स का विजारती हूँ लेकर मेरी शौक रहा है पढ़ने का कश्मीर की महिमा से थोड़ा बहुत प्रिचित हूँ और इनको सुनने क मैं इतने जुरूर कहना चाहूँगा यह दि हम ध्यान से देखें एक्सोडर्स के बाद अपनी जगा बहुत महत्तपूरण है पर जो यह इतिहास इनोंने हमें धिया है वो हम तक्रीवन 1100 के बाद शायद ही कोई भारत का प्रांत ऐसा रहा हो जिसने इन चीज़ों को ना भ देश पूरूर्ण ढंक से हमें एक गलत इतिहास में ढ़ला गया और जो एक हमारे अंदर कुरोध को भी चालने करता है कि तथा कजित सब्तंतरता 1947 के बाद जब एक आशा थी कि हमें अपनी संस्कृति अपने इतिहास का ग्यान पराब्त होगा उसकी लाइड में हम कुछ न संस्कृति का कंट्रिबुशन है वो हमें ज्यादा तर संस्कृत में दिखता है दूसरी भाशाएं भी हैं प्राक्रित हाली है लेकिन उसका 50% से कंट्रिबुशन हमारे लिए गर्व का विशह है कि हमें वो कश्मीर से प्राप्त हुआ है ऐसे हब भी थोड़ा बहुत मैं दूकल ठीक है और यहां तक भी ठीक है कि आज भी मैं अन्वम करता हूं बिना किसी विदेश भावना के मुस्मान जो कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं वो अलग इशह है बट हमें शुत्रु बहुत की कमी और उसके बाद जो दाइतर बहुत आना चाहिए उसके कमी लगी रहा है कि है नहीं और आज में हम मस्ती में बैटे सुन रहे हैं हम बात कर रहे हैं बट कुछ लग नहीं रहा है कि समाजिक तरफे उठें लेकिन कुछ प्रवर्तन पॉजिटिव भी हुए है जो हमें थोड़ा ध्यान में रखना है अब जैसे जो ये इतिहास कहा गया है इन्होंने पापा रावल की बात की ललता दित्ते जी के बात की उसाब आधर निया है और उन्हें जो रिजिस्टनस दिखाया है वो बहुत ही प्रेड़न दायक है मेरे लिए खुद भी ये एक बहुत बड़ा अद्बुत यानि जो रहा है यह यहरानी का विशह है कि हम मुहमद बिन क आसिम के बाद सडनली देखते हैं कि हमें महमद गजनवी से वास्ता पढ़ रहा है तीन सो साल चार सो साल का वो समय जब दुनिया में वो सपें तक फैल गए हैं इरान तक आ गए हैं हम हमें क्या उन्होंने मतले शादू से शूर के बख्ष दिया नहीं भाई बापा रावल जैसे लोगों नागभट जैसे लोगों ने मिलकर के पीडी दर पीडी उन्हें उनके खोल में गुसा के रखा था वो इतियास थोड़ी थोड़ी लोगों ने जैसे उमेंद रतनु हैं उन्होंने महाराना पुस्तक देखे हैं उसमें कम से कम बाहराना शुरू हो गया और हम में भी दुख होता था जब हम बच्छमन में इतास पढ़ते थे कि इस पिरिट के बाद क्यों ही पढ़ाई जा रही है एक अंदर एंगर था बट हम लोग क्या है हम लोग स्टूडेंट है बाद में हम लोग दोसरे सब्सक्राइक्श में चलेगे बट ऐसे हो भी अपने अपन लंग से दिखाया है कि एक जो मित हमारे अंदर बना दी गई सूफी में शायद कुछ शूपी रही होंगे औरिजिनरली गजाली जैसे थे जिनका मैं जिगर नहीं करना चाहरा हूं बट मोस्टली वो इसलाम के परचारग बनके कनवर्शन भी करते रहे और कितनी उन्होंने कहीं बर दोश्चता पुरन हरकतें भी की हैं वो सब चीज़े देरे देरे परगाश में आ रही हैं और असते में जाते में इसको भी उन्होंने लिया है सूफी यूटू और उसके बाद उन्होंने जो ये शरंदर कार हमारे साथ हुआ है वो भी 1947 के बाद इतिहास में जब कहते हैं कि हमें पढ़ाई यह जाता रहा है परावव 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 जैसे कि हम जनव जाद डरपोग लोगी रहे हैं और हम मरने कटने के लिए प्यादा होते रहें इसको चुआ है फिर उन्होंने एक चीज़ और भी चुई है जहां वो बताते हैं कि जो भाया नहीं वो हुआ नहीं जो आपकी प्रेड़न दाएक गरंत थे रमायन थे मांभारत थे उनको आपको मिद कहके टाल दिया गया और जैसे इन्होंने बहुत शांदर ढंग से कहा है कि जो अट्रिस हुई उनको कैसे परदे में टाल दिया गया है यह सब बातों में हंडर्ड़ को भारत के मस्दिक्स का कैंसर महसूस करते रहे हैं और यहीं मुझे यह बात कहने के अजाज़त दो इनके लिए जो जिम्मेवार राजनिते के नकली राजनिते के या उगरवादी जो भी थे उनके लिए हिर्दे में गहरी नफरिद लिए बैठे हैं कम से कम हमें यह दिया इसी बात के लिए दिया कि एक देश में दो शाशन नहीं हो सकते दो समिनान नहीं सकते वो मरे या मारे गए वो सब हमरे को पता है कि क्या कहानी है यह जरूर यह बिश्य अभी दूसरे उसमें पक्ष में लेंगे कि इसको इसका प्रभाव ठीक है धीरे तरह हो रहा है वह मैं मैं महसूस करता हूं कि कभी यह अंडाजनेते का विश्य है लेकिन 373 को अकनॉलेज करना बनता है कि कैसे वह हटी है उसके बाद सित्रे में प्रवर्तन की आशा भी बंदी है वह आशा पूरान हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं वो एक अलग बाद है धन्यवाज़ आपको एक बार इन पर टिपनी कर दीजिए उसके बाद पर हम दो तीन टिपनियां और हैं उसको हम लेंगे बहुत संख्येप में जो अजे जी का प्रश्ण है और डॉक साब ने जो काया है जी अजे जी अकारण ही इतना अपराद भाव से ग्रस्थ हैं कि अभद्र प्रश्ण कर रहे हैं मैं ऐसे प्रश्ण प्राया सुनता रहता हैं आते रहते हैं कश्मीर में आम्ड रिजिस्टेंस की वो बात कर रहे हैं कि क्यों नहीं हुई और यदि उनका इससे ये आशे है कि ये कायर्ता के कारण नहीं हुई वो कहने में अगर संकोच कर गए हैं तो मैं उसका वो अर्थ भी ले लेता हूं और उस द्रिश्टी से मैं इस प्रश्ण का उत्तर दूँगा कि कश्मीर में रिजिस्टेंस उस समय से है जब से वहां इसलाम आया निरंतर रही इसलाम आने की कोशिश कर रहा था तब भी रिजिस्टेंस थी मैंने आप से शायद इस विश्टेंस में कहा कि कश्मीर में लोहार वंश का जो पहला राजा था जिसका नाम संग्राम राज जो दस्सो तीन में शासन में आया, उसने दस्सो चौदह में और दस्सो इक्किस में दो बार उस महमूद घजनवी को हराया और भगाया, पीट कर, जिसको देश भर में कहीं रेजिस्टेंस नहीं मिली, वो सोमनात के किवार उखाड़ करके ले गया, वो विध्वंस करता हुआ, सैक्णों किलोमीटर भीतर तक घुस आया, उसने कोई दिशा नहीं छोड़ी, जहां उसने मंदिर नहीं उजाड़े, और हमारी बेटियों को बांध कर नहीं ले गया मंडियों में बेचने के लिए मत्य एशिया के, लगता ही नहीं था, उसको आखिर तक, अब यदि आप उस समाज की रचना देखें, जहां हिंदू बचे, तो आप आएंगे, कि जो कश्मीरी सामाजिक संरचना थी, हिंदू समाज में, उसमें हाथ से काम करने वाले नहीं बचे थे, उसमें व्यावसाइक, अंट्रपेनोर्स, व्यापार करने वाले नहीं बचे थे, उसमें जमीन से काम करने वाले, जमीन पर काम करने वाले, खेती, बागान, ये काम करने वाले नहीं बचे थे, उसमें बचे थे clerk, उसमें बचे थे teacher, उसमें बचे थे post and telegraph क्योंकि वो केंदर सरकार का उपकरम था, उसमें काम करने वाले और उसमें बचे था, वह समुदाए जो पूरी तरह छितरा हुआ था, जब मैं कह रहा हूँ छितरा हुआ था, तो एक जुठ होकर के रहने वाला ये समुदाए कहीं नहीं था, जैसे आज आप घेटोज देखते हैं, clusters देखते हैं, जहां पर पुलिस के लिए no-go zones बन गए है इस दिल्ली शहर में ही, ऐसे दर्जनों clusters हैं, जहां पुलिस जाते हुए शर्माती है, तो ऐसी परिस्थितियां थी कश्मीर में, की 50-60 घरों के बीच एक या दो घर हिंदू तापूँ की तरह रह रहे थे, हम लोग हर गाउं में थे, हर कस्बे में थे, हर महले में थे, लेकिन इक का दुख्का, इक का दुख्का, तो एक दूसरे से कटे हुए थे, और दरितरता की सिती में थे, और ऐसे में इस्तमाल हो रहे थे, किसी तरह आस्था बचाए रखने की जुगत में थे, तो अगर 4-6 लोगों के, परिवारों के समूह में भी, आप जा रहे हैं, अपना मंदिर खोल रहे हैं, वहाँ घंटी बजा रहे हैं, वहाँ आरती कर रहे हैं, अपना त्योहार मना रहे हैं, सर पे तिलक लगाकी घूम रहे हैं, ये भी एक resistance थी मुझे नहीं मालूम के आज पाकिस्तान में रहने वाला जो हिंदू समुदाए है वो अपने आपको हिंदू नाम के साथ हिंदू पहचान के साथ रह रहा है उसमें आप उसकी कितनी कायरता और कितनी बहादुरी समझते हैं और वो कितनी हतियारबन resistance कर पा रहा है आज बांगलादेश में 6-7-8 प्रतिशत हिंदू समुदाए बचा है वो कितनी armed resistance कर पा रहा है फिजी में तो 52 प्रतिशत हिंदू समुदाए था जब कू हुआ टिमोथी बवांदरा के खिलाव स्टीवेनी रांबुका का फिजी को खाली करके कोई Australia, कोई New Zealand जाने लगा भागने लगा तो मुझे कई बार लगता है कि जो एक विद्वा, दूसरी विद्वा को उलाहना देती है पंजाबी में कहते हैं खसमनु खानी आप उसके वैधवय का उपहास उड़ाती है हम आपस में अपनी इस शोचनी इस्थिती पर की हम यहां तक कहसे पहुँचे यह कायरता है परिस्थिती को न समझने की या हिंसा से गुरेज करने की या अपने वयक्तिक व्यक्तिगत जीवन में फोकस करने की समुह के रूप में न सोचने की एक समाज एक देश के रूप में न सोचने की वो कौनसी ग्रंथी है हमारे दर्शन में ऐसा क्या है कि हम अपने व्यक्तिगत मोक्ष के लिए अधिक लालाइत है तो शोच का विशह है इसमें आम्ड रेजिस्टेंस अब तक मुझे श्री लंका में दिखाई पड़ी लेकिन वो जानते हैं कैसे आई वो तब तक नहीं आई जब तक इंद्रा गांधी ने उन्हें बुला कर कहा नहीं कि आईए दंड का रन्ने में हम आपको आम्स भी देंगे और ट्रेनिंग भी देंगे और पैसा भी देंगे आप लगिए जब तक एक व्यवस्था साथ खड़ी नहीं होती है वो राज्य की व्यवस्था हो वो व्यापार की व्यवस्था हो वो भामाशा की व्यवस्था हो जब तक एक व्यवस्था साथ नहीं खड़ी होती है कोई राजनेती ववस्था हो, दल की ववस्था हो मुझे याद है जब पहला व्यक्ति मारा गया 13 सितंबर 1999 को वो कश्मीरी हिंदू समुदाय का लीडर था उसका नाम था श्रीक्ति, पंडित्ति का लाल टपलू, बड़े वकीर थे और कश्मीर संभाग के भारतिय जनसंग के और उसके बाद भारतिय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे और हमारे कुछ युवा साथ्यों ने उनके साथ मिल करके जब उन्हें यह बतलाने की कोशिश की कि यहाँ स्थितियां खराब हैं अडवानी जी, हिंदूओं का रहना कठिन हो जाएगा, यह 13 सितंबर 1999, याने जनवरी में जब पलायन बड़े पहमाने पर शुरू हुआ, उससे 3-4 महीने पहले की बात है, तो अडवानी जी ने कहा, बैठिये, बैठिये, सुन दिया, बैठिये, आप लोगों को नहीं पता, कि यह कॉंग्रेस और नैशनल कांफरेंस की जो गठबंदन की राजनीती चल रही है कश्मीर में, यह उसकी खीचतान का नतीजा है, आप ज़्यादा बड़ा चड़ा कि मत और जब 1990 के उत्तरार्द में, भावराव जी जम्मू आए, कैम्पों में आए, शर्नार्थियों के बीच बैठे, और ततकालीन प्रांथ प्रचारक जी से पूछा, यह हो गया और हमें इसका पता क्यूं नहीं चला के यह होने बाला है, इसकी पूरू सुचना क्यूं नहीं मिली, तो क्या ततकालीन प्रांथ प्रचारक यह कह पातें कि महीनों से घाटी नहीं गया, साल भर से ज़्यादा से घाटी नहीं गया नहीं कहा उन्होंने उन्होंने जब feedback सुना कश्मीरी हिंदूओं का विस्थापितों का कि क्या हुआ क्या हुआ तो विदा करते वक्त भाव राव जी को कान में बोला ये थोड़ा ज़्यादा नक्चड़े हैं बात नहीं मानते हैं अपनी चलाते हैं कुछ ज़्यादा पढ़ लिख गए हैं हम कैसे कैसे पुर्वाग्रा पाल लेते हैं हम कैसी कैसी धारनाय बना लेते हैं जिन पर फिर तत्थियों पर उसका विशलेशन नहीं हो पाता तो फिर संकट का या चुनोती का सामना और दुरू हो जाता है एक स्वतंत्र देश में एक सौवरेन देश में आप रेजिस्टेंस करेंगे तो सबसे पहले आपकी पुलिस और आर्मी आपको टागेट करेंगे आप हत्यार कहां से लाएंगे आपके दोनों तरफ तो दुश्मन देश है ना पाकिस्तान आपको हत्यार देगा या चीन आपको हत्यार देगा आपकी सरकार आपको हत्यार देगी घर पे बैटके आप हत्यार बनाएंगे कैसे किस तरह की रेजिस्टेंस आप चाह रहे है LTTbell Resist कर पाई चल पाई है भीतरी मदद के बिना चल पाई है हमने कितनी resistance movements को study किया है आज ते 1991 की बात है देश के सेना प्रमुक जो बाद में बने जनरल मलिक चीफ दियामी स्टार्क बने वो उस वक्षमीर में ब्रिगेडियर थे मुझे अवसर मिला उनको मिलने का और मैंने उनसे कहा Sir Indian Army is not familiar with the terrain in Kashmir वो जानती है सीमा केक्षेत्र को वो शहरों और महलों को और गाओं और कस्मों को नहीं जानती है क्योंकि वो भीतर posted नहीं है वो भाशा को नहीं जानती है कश्मीर वो वहां की पुलिस को वहां के प्रशासन को नहीं जानती है हम जानते हैं हमारा उनसे पाला पड़ता है हमें मालूम है कि किस घर से कौन कितने महीने से गाइब है कहां training लेके गया है उसका क्या मानसिकता है वो किन में उठता बैठता है मैं आपको 150 युवक देता हूँ अपने समुदाय के हम आपकी आँख नाक कान बनेंगे और दुनिया में कोई insurgency बिना counter insurgency movement के succeed नहीं हुई है बताइए मैं मैं आपको उपलब्द हूँ इस offer के साथ उन्होंने मुझे देखा कुछ देर तक मुस्कुराय नौड किया और चले गए मैं यह अपना साक्ष दे रहा हूँ वो जीवित हैं आप उनसे जान सकते हैं आज भी पूछ सकते हैं मेरा नाम लेके पूछिए मैं उनको बता दूँ किन के सामने उनसे भेंट हुई थी और कहां बात हुई थी तो यह सी भी रिजिस्टेंस कह देना बड़ा असान है उसके लिए क्या लगता है क्या करना पड़ता है और किस तरह अपनों से ही जूजना पड़ता है पहले तो ठीक है अनिवे आश्टो जी एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट जो अजे जी ने प्रिश्न बताया इसका मैं भी थोड़ा सा उत्तर देना चाहूंगा हमारे यहां पर कश्मीर में जब आजादी हुई उसके बाद एक मुझे अपने बच्पन का किसा याद है जो अजे जी को मैं सुनाना चाहूंगा जो आप क्या रहे ने कि वहाँ लोकल क्यों नहीं ऐसा कोई ग्रूप शुरू हुए जिसने काउंटर इसरजिंसी का करी एक हिंदू लड़की थी परमेशुरी उसका जबरन एक मुसल्मा लड़के साथ शादी करवाई जो मेरे खाल में उस वक्त 15-16 साल का लगता था में मेरी आयवाइज 65 साल जी है तो करीपन 50 साल माननी जो है अभी सुशील जी ने इनका टिकालाल जी का नाम आपको तांजा कर दियो तो टिकालाल जी हमारे हिंदू कुम्यूनिटी के उस वक्ती लीडर थी मैं अजे जी को तो आज कोई अपना प्रमान देने सकता हूं क्यूंकि हमारे गर तो जले हुए हैं लेकिन वो हिस्ट्री में पुलीस रिकॉर्ड में डेख सकते हैं जिस तरह से उस हिंदो लड़की को मुसल्मान के साथ जबरन शादी करने के बाद वापस लाने के प्रयास किये गए थे मेरे खाल में आपको बार्दवर्ष में पूरे बारतवर्ष में वैसा संगराम नहीं मिलेगा ना हमारे पास बंदूप थे, ना हमारे पास लाठी थी, नहीं मैं आपको अश्टो जी पूरी तरह बताना जाए, हमारे पास लड़ने के लिए लाठी भी नहीं थी, बंदूप की बार पो छोड़ दीजे, तलवार की बार पो छोड़ दीजे, लगता है अजय जी ने सूचा है कि जिस तरह से खलिस्तान मुवमेंट शुरू हो गई या जिस तरह से वेके अलेफ शुरू हो गई लिए इस तरह से एक हिंदू को भी कश्मीर में कोई बंदूख बनाने का मैं सुशील जी से एक यमेदन करना चाओ को कि भाया हम घर में तलवार बना सकते थे हम चाकू बना सकते थे हम छे आठ लोग इंको मार सकते थे लेकिन हमें पता था उस टाइम मैं आज से पच्चा साल पहले की बात बता रहा हूं अभी 1990 तो छोड़ दी है हमें उस टाइम पत लड़की को छेडा और मारा हम भाया सारे सड़क पे थून बैते हुए दिखेंगे हैं जे जे क्यूंकि हमारे पास लड़ने के लिए छे लोग होते और अगले किनारे पे तो 6,000 होते बिलकल क्या आप पॉपुलेशन रेशो में देख लीजे हमारे पास पॉपुलेशन रे पे कितने हिंदू थे जो जखमी हो गई थे किसे अपनी पॉलीस जो मेरी अपनी जेंड के पॉलीस थी वो मुझे मार रही थी और आप आश्टो जी भरोसा नहीं करेंगे यूपी से हमारे पास CRPF की भिर बैटेलियन लाई गई जब इंटेलिजेंस रिपोर्ट गए कि मैं पॉलीस तो हिंदू कोई मार रही है तब हमें वहां सेटल करने के लिए यूपी से पॉलीस बुलाई गई जे और यूपी पॉलीस करफ्यू के टाइम पे आप आश्टो जी हैरान हो जाएंगे कि यूपी पॉलीस करफ्यू के टाइम पे हिंदू को पहले ऐसे बेचारा गल नहीं की। लेकिन आप रिजस्टे लेकिन आप पी दोनों की बातों से सहमत हूं लेकिन मैं बीच में थोड़ा से इंटर्वेंशन ये देने का प्रयास करूंगा कि मेरा सवाल प्रेजंट टाइम से रिलेटेड नहीं था मेरा सवाल था जैसा अपने बताया सुषीर जी ने कि फ्रॉंग 1339 इस कमुनिटी हैस बीन प्रॉब्लम और उसके बाद उनों ने 1339 से लेके 1990 तक का विवरन दिया है तो मेरा सवाल यह नहीं कि अभी क्या हो रहा है अभी नहीं हुआ यह नहीं है मेरा सवाल यह है कि 1339 से जब पहली बार हुआ और उससे लेके 1990 तक यह छो समय है इसमें कभी कोई छोटी मूमेंट आप तो ठीक है कि हम कह सकते हैं कि बंडतों की population है जो 4% है या less than 4% है या जो भी आपने अभी विप्रण दिया अग्री विद दियो लेकिन मेरा सवाल व्यापक था मेरा सवाल पर्टिक्लर टाइंग के लिए नहीं था धन्यवाद देखे मैंने उस विशे में आपके प्रशन से पहले यदि आप मुझे अनुमती दें जैसा कि आपको पता है यदि व्यवस्था और शासन पर शत्रु का कब्जा है तो आप बाहर से मदद लेते हैं तो महराजा रंजीत सिंग के पास जाकर मदद लेकर सैनिक कारवाई की वो रेजिस्टन्स का हिस्सा था आप गुरु तेख भादुर के पास गए और रेजिस्टन्स के लिए मांगा हम लोग रेजिस्ट कर रहे थी ना अब रेजिस्टन्स के क्या-क्या आयाम है फिजिकल वाइलन्ट रिजिस्टेंस एक आयाम है, अपनी आस्था को न छोड़ना, अपने समुदाये को एक साथ रखना, बचाए रखना, तूसरा आयाम है, यह सभी आयाम, आप इस इतिहास को पढ़िए, यह हमारी जो पाँच राज तरंगिनिया हैं, यह शंखला में हैं, कलहन की, जोनराज की, श्रीवर की, प्राग्यभट की, और शुक की, और फिर आप पढ़िए तौफत अलहबाब को और बहरिस्तान शाही को जो पर्शियन एकाउंट सैंस हिस्ट्री के, आपको पता चलेगा, मैंने बताया कि शमसुद्दीन अराकी को रेजिस्ट कैसे कर रहे थे, वो घेर लेते थे, गाउं को कई दिन युद्ध चलता था, ऐसा नहीं है कि आए और आपने लाल कालीन बिचाई और सर जुकाया और मान गए, तो जिस सर पर रेजिस्टेंस हो अच्छा, आप रेजिस्टेंस कहां से एक्सपेक्ट करते हैं, मैं आपको एक उधारन देता दशरत के पास, वहर्शी विश्वा मित्र जाते हैं न, क्या कहने, किस आप यहां दंडका रण्य में बोल बाला है राक्षस्थों का, जब तब नहीं करने देते हैं, यग्ये कुंड में मरे जानवर फेक देते हैं, तो वो किस के पास जाते हैं, वो राज्य सत्ता के पास जाते हैं, कहते हैं अपने युवा राजकुमारों को दीजिए, ये पूछते हैं दशरत विश्वा मित्र जी से, कि आप तो स्वेम शत्री हैं, आप तो स्वेम पारंगत हैं, युद्ध में, विद्याओं में, शस्त अधियन का प्रण लिया है, अब मैं शस्त्र नहीं उठाऊंगा, और शस्त्र उसे उठाना है, जो इसके लिए अधिक्रत है, क्षत्रिय, राज्य विवस्था, इसलिए मैं आप से आपके दो राजकुमार लेने आया हूं, तो हम जिस विवस्था में, एक सभे समाज में, जि आज की बात क्यों नहीं करते हैं, किवल मध्ययुग की बात क्यों करते हैं, मध्ययुग में भी हुआ, लेकिन आज क्या हो रहा है, आज तो हम जिद दिल जीत रहे हैं, ठीक है, 370, मैं बिल्कुल सहमत हूं, ये हमारे सर पर माथे पर एक घाव था, कैंसर था, लेकिन, मैं अनुमोधन करता हूं, मुझे उससे ज़्यादा खुशी कभी नहीं हुई जीवन में, किसी भी राजनेतिक निरन्य को होते देखकर, जितनी इस विशय पर हुई, मैंने नहीं सोचा था मेरे जीते जीते जी मैं इसे देख पाऊंगा, लेकिन, यह क्या आत्मवंचना है, जो पहला चरण होना चाहिए था, जो पहला पग होना चाहिए था, आप उसे आखरी कदम मानकर बैठ गएंगे, 370 का हटना, अंततो गत्वा क्या था, 370 आपने संसद में एक प्रस्ताव पास किया, राश्ट्रपती ने उस पर अनुमोधन किया, सम्विधान में बदल हो गया, 370 चला गया, यही हुआ ना, लेकिन उसकी छत्रचाया में जो 70 साल जहाद, पनपा, उसके लिए तो जमीन पर निपटना पड़ेगा ना, उससे, जे, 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 उसके लिए तो जो मीडिया में, एकडिमिया में, बिरोक्रिसी में, पुलिस में, जुडिशरी में, अड्मिनिस्टेशन में, सिविल में जो जड़ लगा करके बैठ गए हैं आप उनका दिल जीतेंगे पुछ कारेंगे या उनको वीड आउट करेंगे प्रश्णी यह है और फिर 370 हटाने के बाद आठ महीने भी नहीं बीते थे आप एक गैजिटेड नोटिफिकेशन लेके आते हैं यह बताते हैं कि अब कश् होगा कि तो आप हम दो कदम आगे जाकर क कर यह अगर जो वहां 15 साल से रह रहे हैं उन्हीं का सब नोकरीं पर एक अधिकार है हमको तो निकले हुग साल होगा कि कि हमके शेणी प्र के लोगों से अपेक्षा थी के वो कश्मीर जाएंगे वो क्यों जाएंगे अगर वहाँ नौकरी नहीं कर पाते हैं और ये जो आप एक नई privilege class बना रहे हैं domicile citizens की ये तो शुरुवात है privilege की नई सरकार आएगी वो इसमें दो privilege और जोड़ देगी कि आप उच्च श्रेनी की शिक्षाओं में भी domicile हों आप सरकारी ठेकों में भी domicile हों धीरे धीरे 374 दर्वाजे से वापिस आ जाएगा ये क्या मजबूरी थी करने की बिल्कुल सही 31 मार्च 2020 को ये 45 पेज का गैजिटिड नोटिफिकेशन लाने की क्या मजबूरी थी अभी 8 दिन भी नहीं हुए थे lockdown को शुरू हुए कोई प्रदर्शन नहीं था कोई press conference नहीं थी कोई प्रस्ताव पास नहीं किया था किसी political party नहीं ये आपको कौनसा दोरा पड़ा कि आपके वहां के बहु संख्यक समुदाय को फिर से privilege कर दिया किस मजबूरी में मैं नहीं चाहता विश्यांतर हो लेकिन जिस कुछसित राजनीती के चलते कश्मीर की ये दुर्दशा हुई है उसमें अपनें और परायों की पहचान धीरे-धीरे धुमिल होती जा रही है चलिए इस विशे को अभी यहीं पर हम रोखते हैं लेकिन दो तिन टिपनियां और लेने वाली हैं हमारे सामने पहले डॉक्टर मोहन मट्टू जी और उसके बाद डॉक्टर पश्वनी मलीची संख्यक में अपनी बात रखेंगे क्योंकि मुझे लगता है दो तिन प्रश्ण और भी है दो तिन टिपनियां और भी है जी सर प्लीज नमस्कार सोची जी नमस्कार मारा मैं आपने जो बताया उसका एक उधारन हूँ जैसे कि मेरे पिता जी नाइटीन 4748 में कश्मीर छोड़के बंबे आए मैं यहां मंबे में पेदा हूँ तो आपने जो बताया यह हमारी पूरी हो जो सब्य था थी वहां पर जैसे कि हमारे घर हमारे हर एक फैमली का एक पंडिक होता था जो उसके उनों घर में जो भी त्योवास हो तो आता था एक कल्चर था हमारा यहां आने के बद बंबे में कुछ साथ तक चला क्योंकि बंबे में एक ही कश्मीरी पंडिक जित हमारे पास और वह भी हमारे घर में आके हमारी बंडे के दिनिया चोड़े-गोडे त्योवारों पर पोज्या पाट करते थे वह उसके जाने पात अभी हम यहां लोकल पंड प्रह बंडे में झाल गलो क्याओ अ अगणार करते तक चाहर पाट अव जित हुग्या ना थे वांत। ज क्या टाथ कि यहां डिए प्रहां पूंड़े बंडे कि आजिए जुच्छी टुरुच्छी टुरुट्स भी हम यहां मुजा रोग्या पाट के च्द्टर्या फिप few things we need to know. दोक्ट साव के प्रश्न के साथ है एक बार इनका प्रश्न भी ले ले लेते हैं, डॉक्टर अशुनी जी. जी, अशुनी मलिक जी. जी, साथ. अशुनी जी, अपने को अन्म्मुट कर ली जे, अशुनी जी. जी, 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 मैं बहुत धन्यवाद देता हूँ आप सभी का, यहां प्रश्चित और आशुतोस जी का भी, और सुशील जी का भी. जी, और मैं पूरी तरह से उस पीडा को समझ पा रहा हूँ, क्योंकि बात आज कश्मीर की हो रही है, और एक कश्मीर वैली की तरह, मेरे पूरवज भी जो है, वो, एक सून सकेसर वैली है, पाकिस्तान में अभी. वेलोंग करते हैं, मेरे को मालुम नहीं कि आज की सभा में कितने विखती हैं, जो की वहां से डिस्प्लेज ओक आए हैं, और मैंने अपने पूरुजों से ये सभी गाताएं सुनी हैं, जो पंची ने बोली हैं, और मेरे को पूरी ही वो पीडा का अनुभव है, और मैं उस पूरुजों की जो दर्ती है जहाँ कि आज एक नुकलियर प्लांट बना हुआ है उस धर्ती पे और वहां पे जाके दुवारा पूजा कर पाऊंगा तो बस मैं इतना ही कहना चाहूंगा और थोड़ा सा आश्वासन भी देना चाहूंगा मुझे पूरा विश्वास है अपनी शंक्राचार्य प्रंपरा पर जो हमारे पीठादीशो शंक्राचारी जी है मैं उन संग्ठन का मेरे पास दाइत्व है राष्ट्री है और उन्होंने इसको अध्यात्मिक धरातल पर इसका परिवर्तन किया है और वो देख पा रहे हैं कि अध्यात्मिक धरातल पर परिवर्तन हो गया है और एक भगोली धरातल पर होने जा रहा है निकिट भविश्य में बहुत ही जल्दी जबकि उन्होंने आवहान कर दिया है कि सब के पूरवज हिंदू समझेगे नी बात को सविकारने लग जाएगा समाज कि सब के पूरवज हिंदू समाज मुस्लिम समाज चाहिए वह इसाई समाज है तो बस मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि आगे वाला समय जो है तो थोड़ा पीडा का निकलेगा और उसके बाद हम अश्वस्त दिशा में बढ़ रहे हैं जी जैज जैज धन्यवाद सुशील जी बड़ी से इस विशे पे जो प्रश्नोन किया है उस पर आप टिपनी और उसके बाद कोई और अपनी बात रखना चाहे तो नहीं तो फिर हम इस आज की चर्चा को उनता की और अग्रेसर करेंगे विश्राम देंगे और शिवानी से मैं बेदन करूंगा कि वो धन्यवाद करेंगी जी सुशीलदी प्रश्नोन का बहुत सीधा सा था कि क्या होना चाहिए लेकिन उत्तर कोई सीधा नहीं है इसका्य मेरे दिमाग में सिरस तीन बातें आती हैं मैं तो व्यवस्था से अपेक्सा कर सकता हूं कि सरकार अगर यह तीन काम करें तो हम कम से कम समाधान की और बढ़ते हुए दिखाई पड़ेंगे और अपने भीतर जो एक अंतरद्वंद है वो थोड़ा छटेगा आज भी हमें माइगरंट कहा जाता है माइगरंट होते हैं वो लोग जो स्वेच्छा से प्रवास करते हैं पढ़ने के लिए कामकाज के लिए परेटन के लिए त जो इछा से निकले हुए लोग नहीं है लेकिन सरकार इस पाखन्ड में लगी है कि हमको हमको लिए तक नहीं किया है कि सबसे पहला काम सरकार ये अधिकारिक तोर पर माने इसकी पुष्टी करें कि वहाँ एक जातिय विद्धवंस एक जैनोसाइड हुआ known किया है घाटि को हिंसक तरीके से, ठीक है, ये एक जेनोसाइड है, ये सरकार माने, एक वाइट पेपर लाए, इसको अखनॉलेज करे, ये पहला काम है, दूसरा काम है, क्योंकि अगर वो मानते हैं, तो फिर उन पर ये उतरदाइत वाएगा, कि वो इस पर, इसका संग्यान लेते हुए, इस प का दोश सिद्ध करे, उनको सजा दे, जो न्याय के लिए तरस रहे हैं अभी भी, जो पीडित हैं, जो बच गए हैं परिवारों के, उनको न्याय दे, ये दूसरा काम है, बहुत बड़ा काम है, न्याय के अभाव में, और उससे पहले पुष्टी के अभाव में, ऐसा लग पुष्मीर में इस निकाले गए समुदाय का पुनरवासन करना है, इस जैनोसाइड का रिवर्सल करना है, जैसे हम, चाहे वो आप, कहते हैं ना कि, जबानी जमा खर्च किया, संसद ने उनने सो तिरानवे में कहा, जी पियो के हमारा है, कम से कम एक प्रस्ताव पास किया, मुझे झाह और उसको दर्ज कर दिया, उससे कमिट्मेंट बन गई कि हमें ऊसे लेना है, आप कम से कम यह कहें, और उस दिशा में क्या करेंगे, उसका एक का रिक्रम, उसकी नीती बनाएं, उस पर अपनी प्रतिबद्दता दिखाएं, निश्ठा दिखाएं कि यह करना है मुझे उसके जवाब में केवल यही दिमाग में आता है कि देखिए हम किसी से पूछ कर तो आये नहीं थे जब वहाँ से निकले थे किसी से ना परमिशन ली थी ना किसी से मश्वरा किया था जान पर बनाई थी तो आकर निकल आई थे अपना घर है अपनी जमीन है जिस दिन जाने लाइक हो जाएंगे आप से नहीं पूछेंगे आपको नहीं बताएंगे वहाँ चले जाएंगे लेकिन क्या इस देश को ये तै करना है कि ऐसी भूमी पर वो कब तक अपना अपनी सार्व भौमिकता सिद्ध करती रहेगी आगरह करती रहेगी जिस भूमी पर बिना शर्तों के इस देश के प्रती निश्ठावान समाज न रहता हो आपको ऐसे जन की आवशकता है क्या कशमیर में जो इस देश से बिना शर्तों के भक्ती रखता हो निष्ठा रखता हो तो आप क्या कर रहे हैं ऐसे समुदाई को वहां ले जाने के लिए यदि आपको हमारी ज़़ूरत नहीं है आपको ऐसे लोगों की ज़ूरत नहीं है कश्मीर में जो बिना किसी मांग के बिना किसी लालच के बिना किसी परियोजना के आपसे स्वार्च सिद्ध किये बिना वहां रहकर जैसे रह रहे थे 1990 से पहले रहें अगर आपको ऐसे समाज की आवशक्ता नहीं है इस देश को इस देश की विवस्था को तो फिर इन लोगों ये लोग पागल है क्या आत्मत्या करने जाएंगे है जब ये देश ही नहीं चाहता कि वो वहां रहें और जब वहां से निकाले गए थे उसके बाद भी इस देश न में कुछ नहीं किया आज तक कुछ नहीं किया इस कानुमोदन पुष्टी तक नहीं की के वहां क्या हुआ है तो क्या सोच के कोई जाएगा जी क्या करने जाएगा बिलकुल बिलकुल तो इसके बाद जल्दी से एक टिपनी और ले लेते हैं डॉक्टर गनेश जी और उसके नवीन जैन जी है बहुत दर्यवाद और सेटी बात रखे जी सर मेरा ये मन करता है कि कोई भी हम इतनी लंबी चोड़ी चर्चा जब करते हैं तो उसमें टेक अब ये पॉइंट समेशा लेने चाहिए और जब हम बार बार ये पूछते हैं कि क्या होना चाहिए तो उसको जो अभी सुशील जी ने बोला उसको हमें डेफिनेटली शॉर्ट में समराइज करके एक रिकॉर्ड करके हम सब में बाठना चाहिए और उसका करना क्या है सोशल मीडिया का इतना जबरदस अफेक्ट है आज हमें कई सारी बातें नहीं पता होती वटसेप के माधिन से पता आते हैं या अपने फेस्बुक पेज पे एक्स पे लिखते हैं जब यह समराइज फोर में मिलेगा तो कम से कम हम 30 32 35 लोग जो बैठे हैं कम से कम यह सोचें कि यह यह है कि जो कहा जा रहा है उससे हम एगरी करते हैं तो इम्मीरियेटली हमें अपने सोशल मीडिया के माध्य से इसको फेलाने का प्रयास करना चाहिए और देर सवेर बात पहुंचती है ऐसा मेरा विश्वास है दन्यवाद मैं बिलकुल सहमत हूँ और प्रयास रहेगा कि इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग और इसकी समरी चो है मैं शेयर करूँ आप लोग उनके साथ नवीन जी और उ उससे पूर्ण तै सहमत भी है क्या विरस्था कर पाती है क्या नहीं यह सभी के सामने है अभी रविंदर जी मुझाफर नगर से कह रहे थे उनके वो इस बात को सपोर्ट करेंगी कि उनके मुझाफर नगर के पास एक कहराना है और कहराना की स्थिती एक बिलकुल बीच में पानीपत शामली मुझाफर मगर जलानाबाद के बीच में होते हुए भी यही स्थिती उस कहराना चोटे से शैर की है और वहां पर भी आज तक सरकार कुछ नहीं कर पाई जम्मू कश्मीर तो एक पूरा स्टेट हो गया एक चोटे से शैर में भी यही वाली स्थिती है सभी हिंदू उन्हें वहां से छोड़ दी एपने गर और चोट कर कि स्थिती यह रही कि मुसल्मानों ने यह कहके खरीदा हमके गरोतों के जिस भी खरीदने से मना कर दिया और किसी भी वहां में चोड़ कर आये वहां से सरकार तो उनका भी कुछ नहीं कर पाई तो इस मैं जितन मेरे को चंडिकर मानगर परचात उमुः खरसेस से होने की नाते जो जैसा बतलाया आपने भी बतलाया कि इसमें यह जो हमें कहीं पढ़ने को चीजे नहीं मिलती जो रिकॉर्ड में भी नहीं है वो चीजे सुषिर जीसे सुनने को मिली जिससे हमारा प्रचार विबाग के बहुत बहुत जन्नेवादी हैं और अच्छी जी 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 जो का जो नमीन जी कहरें पर कुछ सही कह रहे हैं इस पर भी हमें विचार करना चाहिए यह इस समय नहीं चर्चा में करणी हो जाएगी यह विचार लिया प्रशन है आप मुझे फरनगार थैन्दख़र अपने मुझे फरनगर में जायद होगे कि मुझे फरनगर ने कोई मोहले ऐसे हैं जहां पर लिदू की यह स्तितिए करें थाल के यह अब कैसे वह akinet मों भी जुब्रण है ने सा इस ने जो नवीन जी एक प्रार्थना है आप से, आप थोड़ा दो चार साल पीले पिछे अगर जाएंगे तो नू फरियाना में क्या हुआ, वो मेरे खाल हमें सोचना चाहिए, क्या हम वारतवर्ष के हर महले में अब जिनोसाइड शुरू करेंगे, क्या हम, आप सोचना पड़ेगा, इसलिए सुशील जी ने जो एक बड़ी प्रार्थना सभी से की है, कि पहले एक रिखोगना, इस तो करो, कि जिनोसाइड किसको कहते हैं, इस तो करेंगे, तो कैरना के बाद, नू के बाद, एक और जगा, फिर एक और जगा, फिर बस आज की मरस्तिती में हमारे पास, जो रिकॉर्डिड है, पॉपुलेशन सेंसर्स, 20% हमारे रेवन्यू डिस्टिक्स हैं, जहां पर आपकी डिमोग्रेफी, 60% मुस्लिम्स हैं, आप आजा जी के सौ साल मनानी के टाइम पर क्या देखेंगे, पॉपुलेशन रेश्व हमारा क्या रहेगा, जी, मनीदता रे जी, नमस्कार, सभी वक्ताओं को मेरे हार्दिक नमस्कार, मेरा नाम डॉक्तर मनीदता राय, मैं यहां भुबनिश्वर में विश्वधिदायल, मैं प्रोफेसर हूं, इस मिटिंग का जो लिंक है, मैं रमेश बर्मा सार से मुझे मिला है, थैंक यू टो रमेश बर्मा सार, जो इलिक मुझे बेजे हैं, ग्रूप में, so that I could join this meeting, I was just listening the discussion, I mean, starting from the beginning, मैं आप सबसे मेरे निवेदन है, जो चीज भी यहां discussion किया गया, जो जो तर्क भी तर्क हुआ है, इस meeting में, इस सारे चीज का एक रेकॉर्ड होना चाहिए, there has to be, everything has to be minute, then only it will carry some meaning in for future reference, definitely. मैं आप सबसे एही निवेदन है, बहुत ही आच्छा बात discussion हुआ है, मेरे जानकारी में भी बहुत कुछ जानकारी हुआ है, after attending this particular meeting, I am really thankful to all the panelists, those who delivered their thoughts here, thank you so much, and I would like to be part of this kind of discussion in future as well, आप सब्कर मेरे नमस्का, और धन्यवाद शारे, किसी और की कोई टिपनी या कोई प्रश्न है, तो नहीं तो हम धन्यवाद ज्यापन के लिए डॉक्टर शिवानी शर्मा जी को मैं निवेदन करूंगा, कि वो आज की इस चर्चा में धन्यवाद ज्यापन करें? जी, बहुत धन्यवाद, पहले तो, तु नहीं तो, बहुत धन्यवाद, प्रफेसर आशितोर्षी, तो इस बिए प्रिविलेज तो लिसन तो श्री पंडिट जी वान उन वन, I would say. ऐसे तो टीवी पे हमने बहुत आपको सुना है, और अशितो प्रिविलेज और अवनर वर उस, and I would surely make some efforts to bring you on PU campus one day, so that you know, मुझे ऐसा लगता है कि जो एक पीडा है वो सहरदय व्यक्ती के बहुत आवश्यक है, उसमें इस, मुझे लगता है, इस अग्मी को, इस तेज को जगाई रखने के लिए पीडा दिखनी भी चाहिए हमारे बच्चों को और ऐसे विभाग में जहां पर नाशनल एंथम पर बहुत से बच्चे कभी एक समय पर खड़े नहीं हुआ करते थे, especially जो कश्मीर से बच्चे आते थे, और उनका समर्थन इस नाम पर किया जाता था क्योंकि हम लिब्रल हैं, दर्शन विभाग में माक्स जो है, एक मात्र माक्सियन आटिचूब जो होता है, वही लिब्रल होता है, तो आज तक हम जो अपने अपने जनेरेशन के साथ करते आएं हैं, और ये मतलब मुझे ये कहने की ज़रूरत नहीं, या पराद ही है एक तरहा का, लेकिन अब समय मुझे लगता है बदल पीड़ा है, और आप जैसे लोगों को जब हम देखते हैं, जैसे कि पीच में बोला भी किसी ने, कि आप रेप्रेजेंट कर रहे हैं केवल कश्मीरी समाज को, मुझे लगता है केवल कश्मीरी समाज नहीं है सर्थ, ये मनुश्यता की पीड़ा है और इस तरहां से आप लोग इसमें एकाकी दूप से लगे हुए हैं, ये देखकर, मैं क्या कहूं अब, जो हमारी तरफ से प्रयास हो सकता है, जो हम कर सकते हैं, वो जरूर करेंगे, प्रशनोतर का हमारा संचार शुरू हुआ, तो मुझे लगा कि तो बहुत कुछ और अभी हमें आप से सुनने को मिल रहा है, अभी तो और बहुत सी पीडाइम बाकी हैं, जैसे लियो टॉलस्टोय ने कहा, तो आपने जो आज इन्फेक्शन हम लोगों को दी है, इस अन्बिलीवर, यह ऐसा नहीं कि हमने पहले आपको सुना नहीं है, लेकिन जिस संयमित विष्टी कौन से आप अपनी बात को रखते हैं, जिस तरहां से अपने भावों को आप संचारित करते हैं, तो मुझे लियो तो टॉल्स्टोई भी आदा रहा था, एस्थेटिक्स पढ़ती पढ़ाती हूं वहाँ पे, दर्शन विभाग में, और कहीं ना कहीं संस्कृत को भी पढ़ा हुआ है, और आचारिया आनंदवर्धन को भी पढ़ाते हैं, अभिनाफ गुप्त को भी पढ़ाते हैं, हम कि इससे बढ़िया एकात्म करने का कोई हमारे लिए और मौका नहीं बन सकता था, और कोई अफसर नहीं था, तो सबसे पहले तो धन्यवाद सुभाज जी का, जिन्होंने आशुतोष जी को ये आपका नाम सुझाया, और आप माली इस बात को, और जितने भी लोगों में, जैसे सब ये मान रहे हैं इस बात को, कि टेक अवे मेसेज़े होते हैं, और वो टेक अवे मेसेज़े क्लियर कट शॉट और कृफ्ट होने चाहिए, तो मुझे लगता है कि विवेकानन केंद्र के माध्यम से, जो भी हमारे शिश्य और शिश्याएं जो जूड सकी, उनका त कि कहने से बात आरंफ तो करनी पड़ेगी, कम से कम हम इसको अपने पीडा को सांझा करना सीखें, क्योंकि सांझा करने की भी कई तरीके होते हैं, तो मैं अपने बच्चों से तो यही उनको कहूंगी कि उन्हें अभी सीखना है, अपनी पीडा को रखना कैसे है, और उसको स आज का ये मैं कहूंगी कि ऑपर्चुनिटी जो हमारे लिए थी आप से सुनने से जादा सीखने की थी और ज़रूर आगे हम प्रयास करेंगे कि आपको किसी भी रूप से अपने विभाग में अपनी युनिवर्सिटी में किसी तरह से आपको ले कर आएं साक्षात रूप से का कि एक बान ओंवन इंटराक्शन जो है मुझे लगता है बहुत सहायक रहेगा हमारे लिए भी थी थांकि रूप अजा एंग फॉशाज को में लिभाग में थीपर इंग आज की इस चर्चा को हम यहीं विश्राम देते हैं और बहुत जल्दी ही इसी का एक दूसरा भाग जो है क्योंकि मेरी इच्छा है कि इसका हम सीरीज अभी शुरू करें तब तक इस सारे विशे को अग्रेसर करें और इसके साथ ही हम अगला एक कोई विशे लेंगे जो मैं जल्दी आप लोगों के साथ सांजा करूंगा और मेरा यह निवेदन रहेगा कि अगर आप हमारा वट्सेप ग्रुप जाइन कर सकते हैं आप में से जिन लोगों की विभि चर्चा को यहीं विश्राम देते हैं अश्तोजी मैं बहुत कम शब्दों में ही अपना अभार व्यक्त करना चाहूंगा आपने बहुत धैरे से सबने इतना समय लांगने के बाद भी सब कुछ सुना और मैं अक्षमायाचना करना चाहूंगा बीच में यदि कहीं मुझ से क कुछ अधिक कह गया हूं तो उसके लिए भी मुझे इस अवसर के लिए मैं सच में बहुत-बहुत आभारी मुझे लगता है इनकी बात हम सुन लेते हैं डॉक्टर कृष्ण कृष्णा जी बहुत जल्दी से संग्षेप में चलते-चलते आपने हाथ खड़ा किया हुआ है अन्म्यूट कर लीजे कृष्णा जी जैसे सुषिल जी ने बताया था I got to hear from one of the army men की वो लोग उदर तैना थे उस समाई and he did acknowledge की उनके पास कुछ डिरेक्शन नहीं था कुछ इंफरमेशन नहीं था की यह सब हो आया है they were kept in dark so I think I would kind of concur with Shushilji it's lack of direction or directive and lack of media participation which was biased or bigoted and again like you said for your information I mean the way stars were aligned home minister was Mufti Muhammad Saeed chief minister was Farooq Abdullah the core commander of Chinar Corps 15 Corps which is stationed in the valley was lieutenant general Zaki he is the son of a brigadier in Hyderabad Nizam's army he controlled the troops who remained in Badami Bagh cantonment did not step out yes yes and three chief justices chief justices of supreme court justice J.S. Kehar justice Deepak Mishra and the present chief justice who's going to dimit his office soon justice Chandrachood D.Y. Chandrachood all three of them tossed our petition out in the dustbin did not even admit it for justice to the victims and survivors of genocide three times so the way this community has been let down by the system in this day and age by the governments who we expected the most from جو لوگ Suomoto notice पोस्ट कार्ड को P.I.I.L. मान लेते हैं ऐसे justice system ने हमारी petitions को admit नहीं किया सुनने के लिए क्या चारा छोड़ते हैं आप ऐसे समुधाएके पास तो आज की इस चर्चा को यही विश्राम देते हैं और जल्दी दुबारा मिलेंगे और दिशों पर भी और इस कश्मीर स्थीरीज को हम अगर्सर करेंगे नन्यवाद बहुत-बहुत आभार आप लोग मीटिंग को छोड़ सकते हैं Thank you so much. Thank you, everyone. Namaskar, जी. सभी को namaskar. Namaskar, नवीन जी. बहुत-बहुत आभाराइब आपका. Namaste, जी.